नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सब होगा हमारे यूट्यूब चैनल आज मैं आपके लिए कैसी पुछ तक लेकर आया हूं जिसका नाम है नेटर्म मार्केटिंग सवाल आपके जो आप सूरे सिना के ये बारे भारतिय भाषवाओं में प्रकाशित है दोस्तों आईए डारेक्टली नमबर वन कोशन पर चलते हैं क्योंकि इसके अंजर कोशन दे रखे हैं उस कोशन का आंसर दिया हूए सूरे सिनानिय इस बहुत ही अच्छे तरीके थे उन्होंने आंसर दिया है और इसमें कुल question का answer उन्होंने दिया है तो आईए एक एक करके उन्हों सबका उत्तर जानेंगे दोस्तो चलिए पहले question पर बढ़ते हुए Net of Marketing के बारे में आपका क्या विचार है सबसे पहला question क्या किया सूरे सिना जी से कि Net of Marketing के बारे में आपका क्या विचार है आप क्या विचार रखते हो दोस्तो इसका जवाब है Net of Marketing के विशे में मैंने काफी research की है और इस पर आधारित functions और meetings को भी मैंने attend किया है मेरे कुछ करीबी मित्र भी Net of Marketing में बड़ी सफलताइं प्राप्त कर चुके है Net of Marketing बिजनेस को देखने और समझने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुचा हूँ कि यह एक बहुत ही खुबसूरत और अच्छा व्यवसाय है जिसका मैं शब्दों में वरणन नहीं कर सकता सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ कि कोई भी व्यक्ति इस विजनेस की खुबसूरती और अच्छाई और शक्ति को पहली बार में ही नहीं समझ सकता इसे समझने में समय लगता है इस व्यवसाय को करते हुए आपसे कई तरह की गलतियां भी हो सकती है तथा कई तरह की शंकाएं और परशन भी आपके दिमाग में आ सकते हैं मगर जब आप इसके सिस्टम को समझते हुए आगे बढ़ते हैं और नेटर्ट मार्केटिंग करते हैं तो आपकी सभी शंकाओं का समाधान हो जाता है और सामने आए परशनों के उत्तर भी धीरे धीरे आपको मिलने लगते हैं USA में लगबग 10 लाख लोग करोड़ पती हैं उनमें से 20% पिछले वर्षों में नेटर्ट मार्केटिंग द्वारा करोड़ पती बने हैं ऐसा इसलिए संबव हुआ है कि वे पूरी लगन के साथ इस ववसाई से जुड़े हुए है तो दोस्तो अगला स्वाल क्या है यह नेटर्टिंग क्या है यह नेटर्टिंग क्या है इसका क्या तात्परह है इसका क्या अर्थ है दोस्तों इसका जवाब भी आईए जान लेते हैं क्या है सूरे सिना जी कहते हैं आसान शब्दों में आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि यह एक ऐसी प्रकरिया है जिसमें अलग-अलग लक्षों को प्राप करने के लिए एक व्यक्ती दूसरे व्यक्ती की सहायता करता है इस प्रकार नेट यानि जाल की भांती विभिन दिशाओं के लोग इससे जुड़े रहते हैं और देखते ही देखते अच्छे और प्रगर्ती शील लोगों का एक जाल बन जाता है इस प्रकार एक दूसरे की मदद करते हुए वे अपने लक्षे को प्राप्त करते हैं नैट और मार्क्टिंग बिजनेस सिस्टम दुनिया में एक सक्षक्त वित्तिय शक्ति के रूम में तेजी से विक्सित हो रहा है जो लोग भविश्य में अपना बिजनेस करना चाहते हैं और अपने आर्थिक भविश्य को और विश्य को बहतर बनाना चाहते हैं उन्हें इस उद्योग में शामिल होने के बारे में गंभीरता से विचार करना चाहिए दोस्तों अगला सवाल क्या है आईए देखते हैं क्या आप हमें बताएंगे कि आखिर network marketing क्या है और इससे कैसे करते हैं दोस्तों सवाल बिल्कुल थ्यान से सुनेगा आपको interest आ रहा है मैं आपसे यह उमीद करता हूँ क्योंकि यह book बहुत अच्छी है आगे आगे देखी आपको और भी आनन्द आने लगेगा मज़ा आने लगेगा तो सवाल क्या है क्या आप हमें बताएंगे कि आखिर network marketing क्या है और इससे कैसे करते हैं तो सूरे सिना जी कहते है यह एक ऐसा सफल वैवसाय है जिसे सीख कर आप दूसरों को भी सिखाएं जिससे आपके पास हमेशा हमेशा के लिए पैसा आने लगे तब आपको कैसा लगेगा निसन दे आपको अच्छा ही लगेगा यही तो है network marketing जिसे पूरी दुनिया की लोग सवीकार करने लगे हैं आज की तारिख में network marketing में सफलता मिलेगी ही इस बात में कोई शक शक नहीं रहा इसका गाड़िया है कि इस वैवसाय में जो भी व्यक्ति सिश्टम को फोलो करते हुए सीखता रहा और दूसरों को सिखाता हुआ अपने साथ जोडता चला गया और उसे काम्यावी अवश्य मिली है वैसे यदि आप network marketing की परिभाशा जानना चाते हैं तो सीधे और सरल शब्द में कहा जा सकता है कि बड़ी-बड़ी कंपनिया अब अपने और अपने उभोकता के बीच किसी भी परकार का व्यवधान नहीं चाहती अपनी के दिश्टबियूटर्स होल सेलर, रिटेलर आजी के रूमें वे सिर्फ यह चाहती है कि हमारे उभोकता से हमारा सीदा समवाद हो और जो लाब स्टोकिस्ट, एजेंट, डिश्टिबियूटर्स वेह लाब सीथे उभोकता को मिले यह एक ऐसी बिजनेस प्रणाली है जिसमें परतेख विक्ति को सवतंतर रूप से कमपनी के उत्पात बेचने एवन सेवाय परदान करने का अधिकार होता है साथ ही वे दूसरे लोगों को बिजनेस में सपांसर निक्ट कर अपना बिजनेस पार्टनर बना सकते हैं काम करने का यही तरीका एक दूसरे तक तथा दूसरे से तीसरे तक तथा तीसरे से चोथे तक बढ़ता रहता है और आपको उन सभी लोगों के बिजनेस पर भी बोनस मिलता है जिने आपने अपने साथ जोड़ा हुआ होता है इस बिजनेस की यही खासियत है कि आप बहुत ही कम समय में अपने साथ सैकडो डिस्टिब्यूटर्स जोड सकते हैं जिनके बिजनेस वोल्यूम पर आपको भी बोनस एवं कमिशन मिलता है जो लोग यह सोचते हैं कि वे इस बिजनेस को जोईन करते ही अमीर बन जाएंगे तो उनका ऐसा सोचना बिलकुल गलत है क्योंकि इस बिजनेस के भी कुछ नियम है नीतियां हैं सिधान्त हैं और तकनीक हैं जिनका प्रयोग करने के बाद ही इस बिजनेस में सवलता पाई जा सकती है और उन्हें अपना कर ही वे अमीर बन सकते हैं चलिए दोस्तो अगले स्वाल पर चलते हैं सूर्य सिना जी से अगला स्वाल क्या पूछा गया? वो सवाल है नेटवर्क मार्केटिंग के क्या-क्या फाइदे हैं दोस्तो ध्यान से सुनेगा नेटवर्क मार्केटिंग के क्या-क्या फाइदे हैं तो सूर्य सिना जी ने क्या कहा? सबसे बड़ा फाइदा तो यह है कि यह बिजनेस आपको स्वावलंबी मनाता है आपके भीतर आतम विश्वास उत्पन कराता है आपकी शिक्षा का स्तर उचा होता है आपकी परसनेलिटी डवलपमेंट होता है अच्छी सोसाइटी और अच्छे पढ़े लिके लोगों की संगत मिलने के कारण आपका स्टेंडर्ड ओफ लिविंग सुधरता है आप मैनर्स सीखते हैं आपके बैठने, खाने और माते करने का अंदाज बदल जाता है इस सब के साथ सब आपको मिलती है आर्थिक सोतंतरता यानि गुलामी से मुप्ती यहां से मैं सपष्ट कर दूँ कि इस वेवसाय में आप अपना वह समय लगाएं जिसे अब तक आप बरबाद करते रहे हैं यानि नोकरी पर जाने से पहले का और नोकरी पर से आने के बाद का समय इस खाली समय का सदुप्योग करके यदि आपको अपनी मेहनत से अतरिक आय प्राप्त होती है तो इसमें बुराई क्या है इस व्यवसाई की बदोलत आपका स्किल बढ़ता है नएने लोगों से आपकी भेंट होती है और आपको एक अलग व्यक्ति तक के रूप में लोग जानने लगते है आज के इस दोर में हर व्यक्ति अधिक से अधी धन कमाना चाहता है मगर कुछ लोगों को रास्ते नहीं मिलते यह व्यवसाई आपको धन और सम्मान कमाने का एक सुलब रास्ता उपलब्द कराता है क्या इसी आप कम फायदे मन मानते है यह सीखने और सिखाने का बिजनेस है इस business को करते हैं वोई सीखने और सिखाने की जो कड़ी बनती है उससे ही इस business को करना बहुत ही आसान हो जाता है आता है इस business में सवलता के लिए सीखने पर विशेष ध्यान देने की जुरूरत है दोस्तो अगले question पर चलते हैं अगला question क्या है नेट वरकर पैसा कैसे कमाते हैं कमपनी ये पैसा क्यों और कैसे बाटती है दोस्तो ध्यान से सुनिएगा नेट वरकर पैसा कैसे कमाते हैं कमपनी ये पैसा क्यों और कैसे बाटती है तो दोस्तो सूरह सीना जी ने क्या कहा कोई भी कमपनी पैसा अपने घर से नहीं देती, कमपनी पैसा तभी देती है जब कमपनी के उतपाद बिखते हैं साधारन बिजनेस में श्टॉकिस्ट, एजेंट, होलसेलर्स, रिटेलर्स, विग्यापन आधी के लिए पैसा खर्च होता है जबकि नेटवर्क मार्गेटिंग में इन मदव में होने वाले सभी खर्च बच जाते हैं यही बचा हुआ पैसा कमपनी कमीशन एवम बोनस के रूप में अपने डिस्टिब्यूटर्स को बाट देती है ज्यादा तर नेटवर्कर्स इसी बास से संदूष्ट हो जाते हैं कि उन्हें डिस्काउंट पर समान मिल जाता है और वे इनी उत्पादों को अपने पडोसियों एवम जान पैचान वालों को बेश देते हैं प्रंतों उन्हें इसके असली लाब का पता ही नहीं होता नेटवर्कर को असली आमदनी तब प्राप्त होती है जब उसका बिजनेस बढ़ने पर उसे बोनस मिलना आराम हो जाता है बोनस बाटने के लिए नेटवर्क मांकेटिंग कमपनी का एक निश्चित हिस्सा सुरक्षित रहता है जो नेटवर्क के सदस्यों को मासिक या वार्शिक अवदी में मिलता रहता है Company Bonus का बटवारा किसी एक Networker के व्यक्तिताव बिजनेस के आधार पर नहीं करती बलकि उसके पूरे Group दवारा किये के बिजनेस के आधार पर करती है जो लोग इस Website को महतोपूर्ण वैविशे सफलता देने वाला Website मानकर कारे करते हैं वही लोग इस Website में एक दिन अवशे सफल होते हैं दोस्तों चलिए अगले कोशन पर चलते हैं जहां तक मैंने देखा है और सुना है अगला कोशन है जहां तक मैंने देखा है और सुना है कि लोगों को विचार इस Network Marketing के बारे में ठीक नहीं है शीदा साबी पराय किया है इस कोशन में कि Neto Marketing के बारे में जो लोगों की मान सिकता है वो ठीक नहीं है तो इस पर सुरे सिना जी ने क्या कहा है जी हां आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं Neto Marketing के बारे में अगर आप पूछें तो अलग-अलग लोगों की अलग-अलग विचार होंगे कारण साफ है कि उन लोगों ने Neto Marketing के बारे में ठीक से अध्यान ही नहीं किया और नहीं कभी उसे समझा जैसे कि एक बार मैंने एक कहानी सुनी थी कि चार अंदों को एक हाथी के सामने ले जाकर खड़ा कर दिया जाता है और पूछा जाता है कि बताओ यह हाथी दिखने में कैसा लगता है तब एक अंदे के हाथ में हाथी का पाउं आता है तो वै कहता है यह खंबे जैसा है दूसरे के हाथ में हाथी की पूछ आती है तो वे कहता है कि यह साप जैसा है तीसरे के हाथ में हाथी की सूंड आती है तो वे कहता है कि यह एक बड़े पाइप जैसा है चोथा जिसके हाथ में हाथी का कान आतर वे घोशना कर दई है तो ताड के पत्ते जैसा है इस प्रकार चारों में विवाद उत्पन हो जाता है चारों अपने अपने अनुभव को ठीक बता रहे हैं मगर हाती को पूरण रूप से चारों मेंसे किसी ने नहीं देखा मातर एक हिस्सा छूमकर अपना मत स्थापिद कर लिया कि हाती वैसा ही है जैसा मैंने अनुपव किया दूसरा मुझे बेवकुफ बना रहा है ठीक इसी प्रकार नैटोर मार्केटिंग के विशे में लोगों के अलग-अलग अनुपव और विचार है किसी को लगता है कि यह मेंबर बनाने की कोई स्कीम है किसी को लगता है कि प्रोड़क्ट पेचने का कोई काम है किसी को लगता है कि यह पैसा ठगने का काम है किसी को कुछ तो किसी को कुछ लगता है इस प्रकार अधिकांश लोगों को इस बिजनेस की शक्ती का अंदाजा ही नहीं लग पाता है बहुत से आपको जानकर प्रारम में इस वेवसाय को साथ जुड़ने के लिए आपको मना कर सकते हैं बहुत से लोग आपको इस वेवसाय साथ जुड़ने से आपको मना कर सकते हैं तो अगर आप लगे रहते हैं, एक consistency से काम करते हैं, तो वही लोग जो आपको आज मना कर रहे हैं, तो आने वाले समय में वो आपके साथ होंगे तो अगले question पर चलते हैं दोस्तों, अगला question क्या है, क्या आपको लगता है कि net-work marketing का भविश्य उजवल है? तो दोस्तों, सूरे सिना जी ने क्या का, जी हाँ, net-work marketing का भविश्य बहुत ही उजवल है, और भविश्य में यही व्यापार निती तेजी से विक्सित होगी, इसका सबसे बड़ा कारण यही है कि लोग इसकी शक्ती को जान चुके हैं, पड़े लिखे और तरक्की पसंद ल अब net-work marketing की नीती को अपना लिया है, दुनिया की एक जार से ज़्यादा बड़ी-बड़ी कंपनियां अपने उत्पाद और सेवाओं की marketing, net-work marketing system के द्वारा कर रही है, कई विद्वान net-work marketing प्रणाली पर शोध कर चुके हैं, आज पूरे अमेरिका में, आज पूरे अमेर प्राप्त आउसरों का सही लाब उठाएं, तो और शेह आप अपने जीवन को खुशाल बना सकते हैं, दोस्तों, एक बात और बता दूँ, कि हम पिछले जो बीद गया है, उसके बारे में कभी नहीं सोचना जाई, क्यों क्योंकि वो कभी लोट कर नहीं आता, जो बीद गय जमाने वो वापस नहीं आते, ठीक है, तो आगे की सोचनी जी आने वाला समय हमें ठीक करना कैसे है, उसके बार हमें सोचना जाई, पीछे की सोच चुगे, तो पीछे ही चले जाएंगे, तो दोस्तों, चलिए अगला कोशन पर चलते हैं, अगला कोशन क्या है, सूरे सिना सूरे सिना जी ने क्या कथा, आप नेट वाला कारण यह है की इसका एजुकेशन सिष्टम बहुतीं बढ़िया है, और यही इस बिजनेश का पहला फाज़ा है, आपको कम्पनी के विजनेस प्लान, कमीशन प्लान वे बोनस प्लान के लालस से आगे बढ़कर यह देखना च प्रिटर्स को शिक्षित करने में दिल्चस्पी लेती है या नहीं कहीं कंपनी आपको सिर्फ एक सेल्समें तो नहीं बना रही है इसके लिए आपको थोड़ा ज्यादा समय लगाना होगा तीन चार घंटों का सेल्स लेक्चर सुनने और कंपनी दोरा बनाएंगे रंगीन देखने से ज्यादा मेनद करनी होगी है आपको यह जानने का प्रयतन भी करना होगा कि कंपनी के एजुकेशनल प्रोग्राम कैसे हैं कंपनी किस दर्जे के शिक्षन एवंपर शिक्षन के कारेकरम आयो जीद करती है अपना कुछ समय निगालकर उन ट्रेनर से भी मिलें जो शिक्षन एवंपर शिक्षन देते हैं आपको स्वैम पता चल जाएगा कि इस बिजनस में कितनी शक्ती है आपके जीवन में दुख दुखद बात यह नहीं है कि आप अपने लक्षय तक नहीं पहुँछ पाते दुखुत बात तो असन में यह है कि आपके जीवन में कोई लक्षे ही नहीं होता जिस तक आप पहुँच सके नेटर्ण मार्केटिंग बिजनेस आपको एक लक्षे पर दान कर मन चाहिए सफलता प्राप करने का अवसर देता है दोस्तों अगले कोशन पर चलते हैं अगला कोशन क्या है सूरे सिना जी से क्या पुछा गया अगला कोशन मगर कुछ लोगों का तो यह कहना है कि यह दूसरों को टोपी पहनाने का धंदा है दोस्तों सूरे सिना जी ने इस कोशन पर उन्होंने अपना क्या मत रखा, क्या आंसर दिया तो आईए जानते हैं जी हाँ, उन लोगों का कहना बिल्कुल ठीक है कि यह दूसरों को टोपी पहनाने का ही धंदा है मगर यह टोपी दूसरों को बेवकूफ बनाने के लिए नहीं पहनाई जाती है बलकि उन्हें स्मार्ट बनाने के लिए बनाई जाती है यह टोपी सबको सर्दी गर्मी और बर्साथ से तो बचाती ही है साथ यह टोपी पहनने वालों में अत्तो शुवास भी जगाती है इस टोपी को पहनने के बाद तो कई लोगों ने दूसरों की गुलामी और नौकरी छोड़ कर अपना एक अलग अस्तितव स्थापित किया है इस टोपी को पहनने के बाद लोगों को आर्थिक आजादी मिलती है तथा परिवार, सुखी और संपन होता है यदि आप Net of Marketing बिजनेस से जुड़े हैं और आपको उसे करने में दिक्कते आ रहे हैं तो घबराईए मत हमेशा यह ध्यान रखे कि दिक्कते सभी वेवसाव में आती है सभी काम में आती है चाहिए वे बहुती आसान और छोटे काम ही क्यों ना हो इस वेवसाव को पूरी लगन सहास और सूजबूच के साथ करते हैं आपको सभलता वश्य मिलेगी तो दोस्तों अगले क्वेशन पर चलते हैं अगला क्वेशन क्या है जब आप इस बिजनेस की इतनी तारिफ कर रहे हैं और कह रहे हैं कि यह बहुती खूब सूरत और अच्छा वेवसाई है तो दुनिया का हर एक व्यक्ति यह बिजनेस क्यों नहीं कर लेता दोस्तों गोर से सुनेगा जब आप इस बिजनेस की इतनी तारिफ कर रहे हैं और कह रहे हैं कि यह बहुती खूब सूरत और अच्छा वेवसाई है तो दुनिया का हर एक व्यक्ति इस बिजनेस को क्यों नहीं कर लेता तो दोस्तों सूरे सिना जी इस कोशन को बड़े ध्यां की सुनते हुए क्या कहते हैं जिस परकार IAS, IPS, MBA, Chartered Accountancy, Engineering, Medical आदिगी पढ़ाई व्यक्ति को समार में समान और धन दोनों ही दिलाती है मागर फिर भी हर व्यक्ति इन शेत्रों में क्यों नहीं चला जाता और प्रतेग व्यक्ति को इस शेत्र में सफलता क्यों नहीं मिलती फीक वैसे ही हर व्यक्ति को Network Marketing बिजनेस के शेत्र में सफलता पराप नहीं होती यह बिजनेस हर एक के लिए भी नहीं है क्योंकि इस बिजनेस के लिए साकरातमक सोच, द्रिट इच्छा शक्ति, कारे के प्रती संपरन भाव, कठोर परिश्रम, कुछ खास और कुछ नया कर दिखाने की लालसा और अपने सपनों को साकार करने का लगातार प्रयास करते रहने की अवशक्ता होती है जो हर किसी में नहीं होती नेटरों मार्केटिंग बिजनेस एक साधारन आदमी को ऐसाधारन बनाने का एक शक्षक्त मात्यम है यदि कोई व्यक्ति कम से कम पांच वरश तक इस व्यवसाय को मन लगा कर कर ले तो वे अब तक के जीवन में कठोर परिशनम करने के बावजूर वीडियो कुछ प्राप्ट नहीं कर पाया है उसे वे इस बिजनेस को अपना कर प्राप्ट कर सकता है और अपने सभी सपनों को साधार कर सकता है तो दोस्तों अगले क्वेशन पर जलते हैं अगला कोशन क्या है नेटर्ण मार्केटिंग बिजनेस जोइन करने वालों से कहा जाता है कि आपके बिजनेस वोल्यूम के हिसाब से आपको जीवन पर कमिशन मिलता रहेगा और आपके बाद यह कमिशन आपके नौमिने को मिलता रहेगा मैं यह जानना चाहता हूँ कि इस बात की क्या गरंटी है कि कमपनी ऐसा ही करेगी और यदि भविश्य में कमपनी ने अपने वादे को अनुसार कमिशन ने भीजा तो हम क्या कर सकते हैं बहुत बड़ी है क्योशन पूछा है दोस्तों इसका क्योशन क्या देते हैं सूरे सिना जी होती ध्यान से सुनते वे और भी आंसर देते हैं क्या कहते हैं सबसे पहले तो इस तथे को समझ लें कि नेट और मार्केटिंग करने वाले नेट वरकर की कमपनी कमपनी रीड होती है उनके दम पर ही company अपने product को घर तक पहुचाती है जब company के product sale होते हैं तो company commission देती है जो networker जितनी अधिक मेनत करता है उसे उतना ही अधिक commission बिलता है जिस distributor की team अच्छा काम कर रही होगी company उसे खुशी-खुशी commission भला क्यों नहीं देगी बात तो बड़ी है जहां तक company द्वारे distributor की मृस्तु के उपरांद उसके नौमिनिको कमिशन नहीं दिये जाने वाली बात है तो यह यदि company ऐसा करती है तो सभी distributor में company के इस कदम का गलत संदेश जाएगा और विवादा खिलाफी करने कारण company को छोड़ देगे इस से company का पया जाम हो जाएगा और एक छोटी सी गलती कारण वर्षों की मेनत पर पानी फिर जाएगा क्या कोई company ऐसा risk उठाएगी संभवत है हर्गीच नहीं अता इस शंका को आप मस्तिक्षक से अपने mind से निकाल दे अच्छी company ऐसी ओच्छी हर्गतें कभी नहीं करती आप विश्वास पूरव अपने mark पर आगे बढ़े आपकी team आपकी team आपकी देखकर ही प्रेना लेती है उस्सावे सागरात्मक रहिए इसलिए अवश्यक है कि आप भी अपने नजरी को सागरात्मक रखें उस्साव को बनाए रखें और स्वावलंबी और द्रेनिष्टे ही होकर इस काम को करते रहें और आपको एक दिन अविश्य सबलता मिलेगी चलिए अगले कोशन पर चलते हैं अगला कोशन सूरे सीना जी से क्या पूछा गया आपकी बात मान लेते हैं चलिए आपकी बात मान लेते हैं कि नेटर्व मार्गेटिम बहुत पैसा है मगर पैसा ही तो सब कुछ नहीं होता पैसे से हम दुनिया की हर चीज तो नहीं खरीद सकते मसलन सुख शांती पैसे से नहीं खरीदी जा सकती इस पर आपको क्या कहना है तो दोस्ते इस कोशन पर सूरे सिनाजी ने कहा यह प्रेशन थोड़ा जटिल है लेकिन प्रेशन है अच्छा अक्सर हम लोगों को ऐसा कहते हैं वश्य सुनाएगी पैसे से सब कुछ नहीं खरीदा जा सकता लेकिन पैसे से ही बहुत कुछ खरीदा भी जा सकता है सुख और शांती पैसे से ही खरीदी जाने वाले चीज़े नहीं है और नहीं यह चीज़े बाजार में विक्ती है सुख शांती का सबंद मन से है यदि आपका मन खुश है आप जिंता मुगत है आपके समक्ष कोई समस्या मूँ फाड़े नहीं खड़ी है आपके आशरीत जन परसन है उनकी सभी और शक्ताएं समय पर और बिना किसी टैंशन के पूरी हो रही है और अकस्मात खड़ी हो जाने वाली समस्याओं से निपटने में आप सक्षम है तो सोची कि आपका मन दुखी क्यों होगा, आशान्त क्यों होगा उप्रवत सभी आपूरतियां आप धन से पूरण कर लेते हैं यदि नेट और मार्गेटिंग बिजनेस आपकी मेहनत के अनुसार भरपूर और आपकी अपेक्षा से अधिक धन महीजा करा रहा है तो फिर क्या दिक्कत है, इससे साफ जायर होता है जी व्यक्ति की सुख सुविदा में धन की मैत्वपूर भूमिका है और इस हकीकत को आप चुटला नहीं सकते और नहीं इस सचाई को नकार सकते हैं इसलिए यह कहना ठीक नहीं है कि धन से सुख शान्ती नहीं खरीदी जा सकती सुख के साधन सुख परतिशत धन से जुटा जाते हैं और शान्ती सुख से उत्पन हुई मन की अनुपूती है इससे सिध होता है कि इनके मूल में धन ही है आप इनके मूल में धनी है आज की गला काट परतिस परदा और मोतिक यूग में धन के मैतों को नकारा नहीं जा सकता इस बात को काट बान ले बिना नोकरी या वेवसाय को छोड़े यदि कोई काम आपके सामने उपस्तित है जिससे आपको अधिक मातरा में धन की प्रापति की उमीद हो तो आपको बिना देर की तुरंत निने लेना चाहिए और उसे तुरंत शुरू कर देना चाहिए नैट और मार्केटिंग बिजनेस भी कुछ ऐसा ही बिजनेस है तो दोस्तों अगले कोईशन पर चलते हैं अगले कोईशन पर सूरे सिना जी से क्या पूछा जाता है नीचे के लोग उपर वा आलिक ही इस बिजनेस में अधिक अमीर होते हैं क्या यह सच नहीं है बड़िया कोशन है ध्यान से सुनिएगा इसका अंसर सूरे सिना जी क्या देते हैं जी नहीं ऐसा कुछ नहीं है यह मातर गल्थ फैमी है यह नेट और मार्केटिंग का सिश्टम ठीक से नह समझने के कार अब स्वैमी अपने बॉस हैं और स्वैमी करमचारी अपके ऊपर कोई भी आपका सूपरवाजर नहीं है नय तो वैं जिसने आपको स्पॉंसर किया है और नई कंपनी का मैंजमेंट आपको कोई हुकम नहीं चलाता हां शला और मदद ले सकते हैं और देते हैं ज़र्या लिए आपको उक्साता है तो वे केवल अपना ही भला नहीं सोचता उसमें भला तो आपका भी है आप ऐसा क्यों नहीं समझते कि वे आपका पोश है यदि आप ऐसा समझते हैं तो गलत समझते हैं वह आपका बिजनेस पार्टनर है आपकर दवाब बनाने में यदि उसे फाइदा मिल रहा है तो इसमें आपको भी तो फाइदा मिल रहा है मेरी आपको सलाह है कि इस सोच से उबरें नेरो मार्गडी में नए कोई नोकर है नए मालिक सबी अपना अपना वेवसाय कर रहे हैं इस बिजनेस में सफलता पाने का सबसे सरग सोतर गया है कि आप अपने टीम के बारे में हमेशा अच्छा सोचें उनको सही और उचित शिक्षा दे वे अच्छे मार्गडरशकों में अच्छे मार्गडरशकों से मार्गडरशन भी कराएं दोस्तों अगले कोशन नमर बढ़ते हुए चलते हैं आएए देखते हैं अगला कोशन क्या है सही कंपनी का चुनाओ कैसे करें यह बहुत ही बड़िया कोशन है क्योंकि सभी आज के टाइम पर बहुत सी कंपनी अफ्रोड हैं हमें नहीं पदा कि कौन सी अच्छी है कौन सी मुल्टी लेवल मार्केटिंग में सही कंपनी के चुणाओ के लिए चार मुख्य ओविश्यो पर ध्यान देना परम आवश्यक है सब्से पहला प्रोडक्ट दूसरा प्रोफाइल दीसरा प्लान चौथा प्रोग्रामotive सबसे पहले product पर बात करते हैं देखे कि company के उतपात क्या है तथा वे कितने अच्छे है company के product इतने अच्छे and unique होने चाहिए कि लोग उस product को खरीदने के लिए मजबूर हो जाए तथा product की quality is अच्छी होनी चाहिए देखें कि company के promoter कोन है और उनका vision क्या है उनकी financial bank क्या है company कितने वर्षों से चल रही है क्योंकि जाधा था company एक से दो वर्ष के अंदर ही बंदो जाती है हाते किसी स्थापित company का ही जुनाओ करें company का marketing plan क्या है उसमें कितना investment किया जाता है networker को उसकी कीमत का पूरा लाब मिल रहा है या नहीं मिल रहा company के बाद में आने वाले के लिए भी आगे बढ़ने वाले का उतना scope है जितना पहले आने वालों को मिला है क्या बाद में आने वाला भी अधिक धन कमा सकता है क्या इसे हर व्यक्ति समान रूप से कर सकता है आधी नमबर चार बे बात करते हैं प्रोग्राम्स के यहां प्रोग्राम्स से ताथ परे मीटिंग, फंक्शन, सेमिनार, एजुकेशनल प्रोग्राम्स से देखे कि कमपनी का एजुकेशन शिश्टम क्या है कमपनी अपने नैट्वर्कर्स के लिए आट्वष्वास के लिए पुस्तकें, कैसेट्स, आधी उपलप्त कराती है या नहीं और समय समद में अच्छे ट्रेनरों को बिलाकर अपने सभी डिस्टीडुटर्स का मारग दले करती है या नहीं यदि आप कंपनी के इन चार विश्य को अपने अनकूल पाते हैं तो निसंदे ऐसी कंपनी का चुनाओ कर आपको पच्ताना नहीं पड़ेगा इस वेवसाय में काम्याबी प्राप्त करने के लिए दूसरों के साथ कभी भूले से भी छल कपट ना करें या द बहुत कंपनिया हैं ऐसे में हमारे सामने सबसे बड़ी समस्य या है कि हम यह कैसे जाने की सबसे अच्छी और फेर डील करने वाली कंपनी कौन है हम किस कंपनी के साथ जुड़ें जिससे हम जीवन में तरक्की कर सकें और आगे बढ़ सकें क्या बात है बहुत बड़ी अग कुछ लोग इसी पशोपेश में पढ़कर अपना बहुत सा कीमती वक्त बरभात कर देते हैं इस अंदर में मुझे धेरो पत्तर प्राप्त होते हैं जिनकी जवाब मैं एमेल आदी के मात्यम से उन्हें देता भी हूँ फिर भी सभी पाटकों को उस्तर देना संभव नहीं हो आता इस प्रशन को मैंने प्रमुकता से इस पुस्तक में स्थान दिया है दोस्तों इस अंदर में आप 4P का फॉर्मूलर याद रखें 4P यानि P1 यानि प्रोफाइल ओफ दा कंपनी P2 यानि people ओफ दा कंपनी P3 यानि product ओफ दा कंपनी P3 यानि P4 यानि plan ओफ दा कंपनी P1 यानि profile of the company आई इस पर बात करते हैं profile of the company में आप देखेंगे कि company का background क्या है company की इस थापना कभी थी company की आर्थिक स्थिति कैसी है बाजार में company की साख कैसी है और वे कितने वर्षों से वे इस शेच्टर में कार्यादत है company का वार्षिक्टा नौर क्या है कितना है P2 यानि people of the company people of the company में देखेंगे company किन लोगों ने स्थापित किया था उनका उदेश्य क्या था इस विशेपर विध्यान देखें फिलहाल company का संचालंग किन लोगों के हाथों में है इस तथे की चान भी अच्छी तरह करें कि वर्तमान में company के directors कोन है कहीं उनके नाम के साथ किसी क किस्म के घफले को टाले या दोपदड़ी आदि के केस तो नहीं है अतीत में उनका कोई अपरादिक रिकोर्ट तो नहीं है इसी प्रकार management के साथ जुड़े लोगों के विशे में पूरी तहकीकात करें company management की कारेशाले पर भी गोर करें company का सारा काम systematic ढंग से होता है या नह कितना उस साइड और कितना active active है भी या नहीं वह शिक्षित है या शिक्षित है नागरात्मक सोच वाला या सगरात्मक सोच वाला कहीं उसका भी कोई अपरादिक रिकोर्ड तो नहीं समाज में उसका प्रतिष्ठा कैसी है कहीं ऐसा तो नहीं है कि वह मजबूरी या बना ट आपका एक्टिव अप्लाइन ठीक नहीं है तो इस कंपनी से आपका जूड़ना ठीक नहीं है P3 यानि product of the company अगर P1 और P2 में सभी सब कुछ ठीक ठाक है तो तो भी आप आँख मूंद कर तो इस कंपनी से मार्केटिंग करें तो बहुत अच्छी बात है इन फ्रॉड़क्स को इन प्रॉड़क्स के जरिए आप तेजी से आगे बढ़ सकते हैं इसके अधरिक्त आप यह भी देखें कि कम्पनी अपने प्रड़क्ट्स स्वैम बनाती है या कहीं से बने बनाए प्रड़क्ट लेकर उन पर अपने नाम का लेबल लगा कर ट्रेडिंग वे मार्केटिंग कर रही है यदि कम्पनी प्रड़क्ट्स की मैंफट्शिरिंग खुद करती है तो यह भी देखें कि क्वालिटी कैसी है कई आपके माध्यम से कम्पनी घटिया माल की मार्केटिंग तो नहीं करना चाहती कमपनी अपने प्रडुक्त के साथ कोई समझोता तो नहीं कर रही इस बात पर भी विशेज तिहान दे कि कमपनी के प्रडुक्त इतने यूनिक और इचाहिए कि आपको उनके विशे में बताते हो, गरव मैसूस हो आपको यह बात नहीं बोलनी चाहिए कमपनी प्रडुक्त ही आपके इस बीजनिस में आगे बढ़ाने में यही आपको आगे और आगे बढ़ाते हैं इसलिए आप कमपनी तो यानी यानि explained प्लान ओफ दा कंपनी उपर अप तीनों पी की छान बिन के बाद आपके बाद यदि पॉजिटिव रिपोर्ट आती है तो तब आप चोथे पी पर ध्यान दे चोथा पी यानि प्लान ओफ दा कंपनी इस सेक्शन में आप यह देखेंगे कि जिस प्लान पर आप काम करने जा रहे हैं वे कैसा है क्या यह प्लान आपके सपनों को पूरा गरपाएगा यह प्लान इतना दंदार है कि इसमें आपको वे आपकी टीम को आर्थिक आजाती मिलने की सभी संबावनाई है यह भी देखेगी इससे जूड़ने वाला पर तेविक्ति व्यक्ति कर दूप से इसक इसका मतलब है कि कई ने कि कोई गड़ बढ़ है पावश्य है इस बात पर आम तुर पर खो इस बात पर खास तुर पर गोर करें या प्लान दिश्टिपूर्ट के हित में है या इस प्लान के अनसर कंपनी सिर्फ अपना हिट सीज़ उसाध रही है यह भी देखे कि कंपनी आपके हित में हैं आपकी आर्थिक समाजिक व्यक्तिकत हैसित में इजाफा करने वाली है तो ऐसी कंपनी को आप भी न शक्त जो आइप कर सकते हैं यानि ऐसी कंपनी के साथ जुड़ने में आपको अनवश्यक देरी नहीं करनी चाहिए एक नेटवर्क लेडर का कहना है कि अबतव मेरा विजनीस पहले की तोलना भी ज्यादा बढ़ा है और मैंने अपनी टीम का मेरे प्रती प्रेयम् से विश्वास भी जादा पाया मैं वीयं अपने टीम के सभी ले अटिह से यही में आप भी अपनी upon t1 बालहें और में चलते हैं दोस्तों, बहुत ही अच्छा जोशन है, दोस्तों सूरे सिना जी कहते हैं, सबसे पहले तो आप यसी अच्छी नेटवर्ब मार्केटिन कमपनी का चुनाव करें, जो अपना बिजनेस नेटवर्ब मार्केटिन दवारा करती हो, इसके लिए देखे कि उस कमपनी के आर्थिक सा मैसूस तो नहीं करेंगे देखे कि प्रोडर्स की लोगों को अफ्यक्ता है या नहीं कंपनी के उत्पाद ऐसे होनी जी जो विक्तिकी रोजमर्र की जिंदगी में काम आए इसके अतरिक से कंपनी के परवेश शुल्क के वीशे पर रिधियान दे कि कई युए अधिक तो नहीं है कंपनी उतने का समान भी आपको दे रही है या नहीं क्या उस वट क्या उसès कंपनीकर का मनेजमेंट ठीक है कंपनीके सेल प्रकी कि आपके निवास फ्रावन से अधिक दूर तो नहीं है इस बात पर भी गोर करें कि कंपनी के सब्सक्राइब उसके सेंटर पर उपलब्थ है या नहीं यह भी देखी हुए कंपनी इस बिजनेस के साथ साथ पर्सनेलिटी डवलोमेंट और एजुकेशन और प्रोग्रांस भी आयो जित करती है या नहीं यदि आपको ऐसा लगता है कि सब कुछ ठीक ठाक है तो आप अपनी टूल किट यानि प्रेजिटेंशन फाइल प्रिंटेट मैटेरियल ओडियो कैसेट वी सीडी नेटवर्ग मार करती है और ओडियो कैसिट आपके विश्वास में जबर्दस्त बढ़ उतरी करते हैं आपको अपनी संस्था की सभी मीटिंग्स फंक्शन एजुकेशन क्लासे नियमित रूप से लेनी चाहिए इन सब तैयारों के बाद इस बिजनेस को करें सबलता आपके कदम चूमेंगी दूसरों के नेटों को खराब करने तोडने में दूसरों की बुराई करने में अपना कीमति समय कभी बरबाद ने करें बलगी अपनी टीम को सबलता व्यक्ति तो विकास के लिए एजुकेशन और प्रोग्राम्स अजजित करना चाहिए जिससे आपकी टीम के बिज एक तास अधा भाव पर भाई चाहरे की भाव ना कर विकास हो और हमारी टीम की इच्छा शक्तिता टीम के से दस्वाइब बढ़ सके तो दोस्तों क्या है आईए देखते हैं क्या आप हमें गलत वै फ्रोड कंपनियों की पहचान बता सकते हैं तो सूरे सीना जी गहते हैं वैसे तो ऐसी कंपनियां वैसी कंपनियों के संचालकों को पहचानना बहुत ही मुश्किल होता है क्योंकि ऐसी कंपनियों के संचालन बहुत ही खुबसूरत और मासूम मुखटे पहने होते हैं फिर भी आपकी सहुलित के लिए मैं ऐसी कंपनियों कुछ खास पहचान बता रहा हूं जिनिए आप अश्चे से ध्यान से देखेंगे आपको पढ़ेंगे नमबर एक ऐसी कंपनियों का मकसद आपको वे आपके टीम को शिक्षित करना बिलकुल भी नहीं होता है नमबर दो, ऐसी कंपनियों का मकसद ज्यादातर पिछड़े इलागों में रहने वाले गरीब भोले बाले वन पड़ लोगों को टखना होता है नमबर तीन, ऐसी कंपनियों का ज्यादातर प्रड़क्ट गटी या क्वालिटी के होते हैं Number 4. ऐसी कंपनियों का मुखे होदेशं सिर्फ और सिर्फ अपना उल्लू सीधा करना होता है Number 5. ऐसी कंपनियों के मैनेजमेंट में जागाकर उनी के परिवायर के सद्थ से होते हैं जो सिर्फ कंपनियां का फायदा सोचते हैं 6. ऐसी कंपनियां अच्छे ट्रेनरों वैशिक्षों को बुलाने से डरती है क्योंकि उन्हें डर रहता है कि कहीं उनके राज ने खुल जाए 7. ऐसी कंपनियों से जुड़ने वाले लगबख सभी लोग परिशान रहते हैं 8. ऐसी कंपनियां मेंशा बड़े बड़े जुठे वायदे करती है 9. ऐसी कंपनियां अपने लीडर से जुड़े लोगों को ब्लैक मेल करती रहती है क्योंकि ऐसी कंपनियां पैसा लेना तो ठीक से जानती है पर बाटना नहीं जानती है ऐसी कंपनियां अपने बड़े जूटे वालों की कान तेजी से द्रक्की तो कर लेती है पर इनके राज खुलने पर जल्दी भी बंद हो जाती है ऐसी कंपनियां अपने लेडर्स को अच्छी वेबसाई से बंदित पूस्त के पढ़ने प्रमोट करने से मना करेंगी क्योंकि उन्हें डर होता है उनसे जुड़े लोगों को इस वेबसाई की असली तस्वीर नहीं दिख जाए आपको सफलता मिलने वाली हो इसलिए आप अपना प्रयास जारी रखे निराशा वे अताशा नेट ओफ मार्क्टिंग बिजनेस की घोर शत्रू है और आशा वे विश्वा सबसे बड़े उमीद तर दोस्तों अगला कोईशन गया आईए जानते हैं गोधी अच्छे कोईश समझ आ रही है और अपना बिजनेस को और अच्छे से आप एक्सपेंड करेंगे जलिए अगला कोईशन क्या है उसके पर भी हम बात कर लेते हैं अगला कोईशन है क्या कारण है कि नेटों मार्केटिंग की चर्चा के दोरान कुछ लोग अकसर यह कहते पाई जाते हैं यह स सब बेकार है चीटिंग है फ्रोड करने का दंद है कुछ नहीं होता इसमें दोस्तों सूरे सीनजी इस पर क्या कहते हैं जब पहली बार मुझे नेटों मार्केटिंग के बारे में पता चला तो मेरे मन में भी इस बिजनेस को लेकर कुछ गलत धारन आए थी मुझे भी ऐसा कहते थी कि मैंने इतना कमाया मैंने इतना कमाया मैं यह नहीं समझ पा रहा था कि लोग वे लोगों को क्या समझाना ही का प्रयतन कर रहे हैं जब मुझे यह पता चला कि मैं किसी नए बिजनेस के बारे में बात कर रहे हैं तो में सिर में दर्सा होने लगा क्योंकि मेरे दिम लाकर कारे करना है जिसमें एक दूसरे के प्रति प्यार और सद्वावना होती है इस ज्ञान ने मुझे बहुत जाना प्रभावित किया और मैंने इस बिजनेस के विशे में अधिक से अधिक जानने के लिए अधिक अध्यान शुरू करना श्टार्ट किया आज पूरे विश् चाहिए दुन्यों में कम से कम लागत वाला यदि कोई वेवसाई है तो वे हैं नाट व्मागटिंग बिजनेस इसमें आप बहुत कम पुंजी लगाखर बड़े पुंजी पती बन सकते हैं दोस्तों अग़े कोशन पर चलते हैं अगला कोशन यह पीरा मेड से आपका क्या तात पर है मिरा इशारा इन फ़रजी नेट ओं मार्गटिंग कंपनी की तरब है जिनका कोई अस्थित्यू नहीं है यह वे कंपरियं इन वेफसाव को बदनाम करती है ये कंपनी गेर कानूनी पीरा मेड की भाती है इनके नाम से हैपी लाइफ, लाइफ केयर, लाइफ इंडिया या इससे मिलते जुलते नाव ये कंपनिया कोई प्रोड़क्ट नहीं पेचती, इनके फरजी होने का सबसे बड़ा प्रमाणी यही है हाँ केवल धनके दम पर चेन बनाई जाते है, कमिशन का इतना मोटा लाले दिया जाता है कि शिकार को दूसरे किसी विशे पर सोचने का अफसर ही नहीं देती उसे दो मिनिट में सबज बाग दिखा कर अमरिका और इंग लैंड गुमा दिया जाता है ऐसा विक्ति फोरानी कमपनी सत्यता के जान बिन चान बिन किये बिना उस चैन से जूड़ जाता है उसे फोर्स किया जाता है कि आपने निच्चे वे अधिक से अधिक मेंबर बनाए ताकि जल्दी से जल्दी उसे मोटा कमिशन पर आपतो धन के लालज में वेक्ति अपने घर के सदस्वों, जान करों, मित्रों, रिष्टेदारों आज दी को वैसा ही लालज दे कर पताता है ऐसी कमपनी गिफ्ट, ड्राफ्ट उसे कमिशन के तोरब बेढ़ती है इस प्रकार एक के बाद दूसरा दूसरे के बाद तीसरा व्यक्ति उस फरजी चैन से जूड़ता चला जाता है फिर एक दिन ऐसा आता है कि कमपनी सभी पर तिक्रियां रुक जाती है नहीं कोई गिफ्ट नहीं कोई ड्राफ्ट आता है नहीं किसी दूसरी बातों का उत्तर आता है दरसल एक मोटी रकम इकठी करके ऐसे पिरामीडों के आयोज़क एक आएक अचानक गायब हो जाते है और उससे जुड़े लोग हाथ मलते रह जाते है ऐसे मामलों में आमतोर पर कोई किसी दू परकार की रिबोर्ट भी ठाने में नहीं करता क्योंकि वैसवैयम भी साजिशका भागिधार होता है फिर रकम भी इतनी अधिक नहीं होती जिसके लिए विक्ती कोई कारों लोग कारभाई करे। जब कि ऐसी फर्जी कंपनियों के आयोजक एक मोटी रखम जो को रोड़ों में बैठती हैं लेकर फरार हो जाते हैं आते हैं ऐसे फर्जी पिरामीडों से आदमी को बचना चीए जैसा पहले बता है जा चुका है कि कंपनी से आप जुड़े रहें उसकी गहराई से छान बिन करें उसके प्रड़क्त को देखें कारेलों को देखें कंपनिया इस टाइप के खेल खेलते हैं कि पहले 20 रुपे दे है कि जो मेंबर बनाऊंगा उसके एवरज में मुझे 1000 रुपे का गिफ्ट ड्राफ्ट मिलेगा तीन मेंबर बनते ही मेरी लगाई रकम घर वापस आएगी फिर जिंदगी भरिया गिफ्ट ड्राफ्ट का सिलसला चलता रही है क्योंकि मेरी टीम लगातार साथ नए-ने आपका आदर करते हैं उन्हें जोडना है जोडते हैं तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है आपको अपना बिज्नेस के लिए अपने से उचे इपद वालों और अपने बराबर वालों को अपने साथ जोडने का सधर प्रयास करना चाहिए दोस्तो अगले कोशन पर चलते हैं अगले कोशन क्या है नेटर मार्केटिंग शुरुवाती दोर की मीटिंग्स को और आमंतरन को बेहत गोपनिये रखा जाता है लोगों को पारदर्शी विवरण क्यों नहीं दिये जाते ऐसा क्यों किया जाता है तो दोस्तो इसका जवाब आईए जानते हैं यह सब आपके भले के लिए ही किया जाता है इस मुद्दे को लेकर आप वियर्थ विचलित नहीं हो दर असल ऐसी गोपनियता बरतने वाले जानते हैं कि इस बिजनेस को लेकर कही तरह की अफ़वाई फैली हुए जैसा कि पीछे बताया जा चुका है कि बहुत से लोगों ने पिरामीड मना कर लोगों ठगा है और धन लेकर फरार हो चुकी है इसलिए मौजूदा इस बात को लेकर सतरकता बरतते हैं उन्हें लगता है कि यदि उन्हें बेवजय अपने डेटर का अनुश्यक परचार किया तो कहीं आप उन्हें भी किसी वैसी फ्रोड कंपनी समझ कर उनकी बात सुनने से इंकार ने कर दें विशांती पुर्ण महावल में एक ऐसा आवसर चाते हैं जिससे वे आपके सामने स्पर्श रूप से इस बिजनेस को रख सकें और आपको अपना प्लान समझा सकें यदि कोई विक्ति जहां चलते हर बड़ी में आपका अपना कोई प्लान समझाए तो क्या आप समझ पाएंगे या जब आप स्वैम विभिन प्रकार के मांस्ती के दिवेश से बुजर रहे हैं तो तब आपको कोई बात समझाए जाए तो क्या वैब बात आपको समझ में आएगी हरगी नहीं इसलिए कोशिच की जाती है कि आपको किसी मीटिंग या सेमिनार में बलागरा अपनी बात समझाए जाए रहे हैं डिस्ट्रिबूटर आपसे बाते करके जान लेते हैं कि आप मेटोकांशी हैं इसलिए उनके काम के हैं उसलिए बेकार के लोगों के भीड़ मीटिंग्स में प्राप्त कर सकते हैं, अगर आपके पास साकरातमक और बड़े सपने हैं, तो नैट्वोग मार्गिटिंग बिजनेस आपके उन सभी सपनों को पूरा करने की शंता रखते हैं, यही एक, यही इस बिजनेस की विशेश्चता है, दोस्टो अगले कोशन पर चलते हैं, अगले क दोस्तों आईए इसका दवाब देखतें क्या है इसमें कोई संदे नहीं है बहुत से डिश्टिबूटर तो महीने में लाको भी कमा रहे हैं प्रणतों ऐसा नहीं है कि उन्होंने हफ्ते में केवल तीन से चार घंटे काम किया है यदि कोई विक्ति आपको इतनी कम मेहनत के ब सब्सक्राइब करना होगा नेट और मार्केटिंग बिजनेस में आप भी इतनी मोटी रगम कमा सकते हैं लेकिन दो चार सालों की मेहनत के बाद शुरू शुरू में ऐसा बिलकुल नहीं होगा जो जिश्टिबूटर आज इतनी बड़ी रगम कमा रहे हैं पहले आप उनका इतिहास देखिए आप पाएंगे पहले उन्हों ने इस बिजनेस को सीखा उसके वस्तूर जुष से और पूरी लगन से सीखिवी बातों पर अमल किया इसके प्रणिदाम से रूप होनी सफलता मिले यदि आप अपनी जिंदगी में और इस बिजनेस में सफल होना चाहते है तो अपना एक अच्छा नेटवर्क तियार करें और दूसरों की गलते हैं चलिए दोस्तों अगले कोशन पर चलते हैं अगला क्या है क्या जो व्यक्ति नेटवर्क मार्केटिंग में पहले आता है उसे ही ज़्यादा आय होती है और बाद में जोईन करने वालों को उससे कम आय होती है इसका जवाब जानते हैं यह आप यह आप से किसने कहा कि नेटरोग मार्केटिग में पहले जोईन करने वालों को अधिक इंकम होती है और बाद में जोईन करने वालों को कम इंकम होती है इस गल्थ फैमी को दिमाग से निकाल दीजिए देखा गया है कि इस बिजने से बहुत से डिस्टिब्यूटर ऐसे हैं जिन्होंने इस वेवसाय को बहुत बाद में जोईन किया मगर उन्होंने अपने परियासों से जीत और मेनद से अपने अपलाइन के मदद से वे आगे नि दोस्तों नेटव मार्केटिंग कोई चैन्स सिस्टम या पीरामीड सकीम नहीं है इसलिए आप ये बात तो बिल्कुल भी नहीं सोचे कि पहले आने वाला ही जादा पैसा कमाएगा और बाद में आने वाला कम आप नेटव मार्केटिंग में अपने स्पॉंसर और अपलाइ कठीन परिश्रम और लगन से शिष्टम को फोलो करेंगे तो आप अपने अपलाइन से कही अधिक पैसा कमा सकते हैं इसलिए याद रखे कि जो विक्ति आपको इस बिजनेस की जानगरी दे रहा है उससी यह नहीं पुछे कि उसे कितने का चेक आ रहा है आप यह निर्दार है यदि आप गुजारे लायक धन दोलत जमीन जायदत बैंक बैलेंस कार बंगला आधी से भी अधिक समरिद्धी प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही बिजनेस चुनना चाहिए और वह है नेटवर्क मार्कटिंग बिजनेस दोस्तों अगले कोश परिचितों से सरुपरतन आप अपने परिचितों की एक लिष्ट बनाएं किसी से मामूली दूआ सलाम भी है तो उसे भी अपने लिष्ट में शामिल करें अब आप उन लोगों से मिलें और उन्हों अपनी योजना समझने के लिए राजी करें और आप अपने अपलाइन से उन लोग की मीटिंग कराएं मगर आप स्वेम उन्हें कुछ ने बताएं क्योंकि अभी तो स्वेम आपको ही इस बिजनेस का ठीक से ग्यान नहीं है इसलिए आप दक्षता पूर्वक ने तो उनके प्रशनों के उत्तर दे पाएंगे और नहीं उनकी शंकाओं अत्वां उत्सुकताओं का ठीक से समधान करपाएंगे यही काम आपका अप अप लाइन दक्षता पूरवक करेगा आप अपने अप लाइन को ध्यान पूरुक सुने बारक की और सातरक्टा पूरवक इस बात को देखें कि आपका आप लाइन बिजनेस प्लान को किस प्रकार उन लोगों के समक्ष रख रहा है उनकी सुजबूज और उन अनुभव के चलते कुछ लोग अवश्य ही आपके प्लान के प्रति दिल्चस्पी दिखाएंगे आपके नेटवर्क में शामिल होने की इच्छा व्यक्त करेंगे इसके बाद आप समयम को आगे बढ़ते जाएंगे आप अपने डाउन लाइन को इस बिजनेस से जबन्दित पुस्त के पढ़ने कैसे ट सुनने के लिए भी लगातार प्रेरित अवश्य करते रहेंगे विश्य परसिद नेटवर्क प्रेरिक एजनसी रोगस के अनुसार जैसे कुछ नाम पेपर पर लिख लिए जाते हैं कि मन में यह परिकरिया शुरू हो जाते की कैसे उनको नेटवर्क में शामिल किया जाए आप अपनी लिष्ट को बढ़ाते रहें जितनी बड़ी आपकी लिष्ट होगी उतनी ही बड़ी सफलत आपको मिलेगी लिष्ट के उपरान दिया वश्यकता है कि जिन लोगों से भी कि आप मिलें उन्हें कंपनी के उत्पादवश्य परियोग करवाएं और सेहं भी परियोग करें सुपरसित प्रएरक लेखक एवन नाटव मार्केटिंग के सफलतम परशिक्षक मिश्टर डगलस वीड के अनुसार आपके लिष्ट आपके लिए सबसे बड़ा ओजार है य इसे आप हमेशा अपने पास रख सकते हैं और यदि इस काम में आप अपने अपलाइन की मदद चाहते हैं तो उसके साथ बैठकर अपनी लिष्ट को दुरूस्त करने के लिए इच्छु रहते हैं अपने इस समय का ठीक से प्रयोग करें और रोजाना प्लानिंग करें आग यो भी आपके नेटवर्क में शामिल होता है यानि आपका डाउन लाइन उसे भी ये सारी बाते वश्य सिखाएं याद रखें शुरू में अपने अपलाइन की साहता सी जाहा के बड़ें अधक्चरी अनक्चरी का मतलब हैरी जानकारी लेकर किसी को अपना प्लान से जाने ने बैठ जाएं समय का सथ उपयोग करें अधी सिखादिक लोगों से मिलकर अपनी लिस्ट की लेंग तो बढ़ाते रहें नो करना ही मालिक बनना है आपके इस सपने को पुरा करता है नेट आप मार्क कोशन क्या है आए समझते हैं गोर से सुनेगा मुझे ठीक तरीके से बोलना नहीं आता और मेरा अंग्रेजी भाषा का उच्चारण भी सही नहीं है ऐसे स्थिती में क्या मैं इस बिजनेस को कर सकता हूं बहुत बढ़ी आपके इसका जो आप जानते हैं सुरेश सिना जी क् करते हैं खीक तरह से बोलना नहीं आता यह कोई गंबीर समस्या नहीं है दर असल प्रतेग विक्ती में जिजग होती है जिसने कभी धारा परवाहा रोफ से कहीं नहीं बोला कभी नहीं बोला यदि उसे चार लोगों के बीच बोलने को कहा जाए तो वह सास नहीं कर पाएग जिजगे गाई ऐसा सभी के साथ होता है अपनी इस कमी को दूर करने के लिए आप प्रैक्टिस करें मेरी राय है कि आप घर में आईने के सामने खड़े होकर अकेले में अपने आपसे बाते करें समझे कि आईने में आपका जो अक्स आपको दिखाई दे रहा है वह आपका क खिल में एक अच्छे वक्ता के रूम में उभर रहे हैं जहां तक अंग्रेजी भाषा के उच्छारण की बात है तो इस कमी को भी प्रैक्टिस द्वारा दूर किया जा सकता है आप ऐसे लोगों की सवसाइटी में जाएं जो अधिकांश्त हैं इंगलिश भाषा के शब्द चारण में सुधार आएगा बल्कि आपको अंग्रेजी ग्यान भी काफी अच्छा हो जाएगा हाँ यदि आपको अंग्रेजी बिल्कुल भी नहीं आती तो आज के लिए कोई बड़ी समस्या नहीं है मातर 6 महा का मातर 6 महीने का किजी भी अच्छे इंस्टिटूट से कोर् बिजनेस बाते हैं तो आप किस बात का अफसोसन करे कि आप कम पड़े लिकैए आपको यहां मिल रहा है कि निश्ट आप इस भी शिक्षित हो सकते हैं तता अपने व् Bishop का विकास कर सकते हैं इस बुझेस को सीखते हुए अगर आप इसे पूरे लगन से करते रही तो आप समाज में अपनी अलग पहचान बना सकते हैं इस बिजनेस में रहकर आप वे सब गुन सीखेंगे जो एक शिक्षित एवं सब्बे विक्ति में होने चाहिए इस बिजनेस का एजुकेशन सिष्टम इतना अच्छा होता है अनपड से अनपड अर्थाद अलब शिक्षित विक्ति में इस सिष्टम को फोलो करने लगे तो वे भी शिक्षित होकर बहुती भेतरीन धंग से या बिजनेस करने लगता है धन का आगमन सबी को अच्छा लगता है आई की दोलत भला किसको बुरी लगती है लेकिन रुक रुक कर आना अच्छा नहीं लगता है इसलिए कोशिश यही करने चाहिए कि एक ऐसे नेट्रोग का निर्मान करें जिस सिधन का आगमन निरंत्र होता रही और जी उनमें सदा खुशखाली बनी रही दोस्तो अगले कोशन पर चलते हैं क्या है मैं यह बिजनेस करना चाहता हूं लेकिन मेरे पास समय का बड़ा अभाव है सुबह घर से निकलता हूं देर रात को घर लोटता हूं इसमें मेरे लिए क्या है मैं कैसे कर सकता हूं दोस्तो इस सवाल का जवाब के लिए आईए सूरे सिना से पूछते हैं कि इसका आंसर क्या है काम ने करने या किसी काम को टालने की यह सबसे सरल और खुबसूरत बहाना है मैं यह मान लेता हूं कि आप 16 गंटे घर से बाहर रहते हैं तो क्या आप 16 गंटे ने रंतर काम करते हैं नहीं क्या संबब ही नहीं है आप के वला 8 गंटे काम करते हैं 4 गंटे में मानता हूं कि आपके सफर अफिस जाने आने में गुजर जाते हैं अब मेरा दावाई कि 4 गंटे आप व्यर्थ करते हैं समय नहोंने के बाद वही लोग कहते हैं जिनका टाइम मनेजिमेंट ठीक नहीं होता बड़े-बड़े लोग जिन्होंने जीवन में बड़े-बड़े उपलबतिया हासिल की हैं उनके पास भी आप देखेंगे कि दिन रात मिला कर 24 गंटे ही थे प्रकरत्य की तरफ से सभी को बराबर का समय दिया गया है समय सबके लिए एक समान है इसमें यूगो यूगो से भेजबाव नहीं देखा गया जो लोग कामियाब हुए हैं आपकी तरह ही विवे भी सामाजिक और घर परिवार वाले लोग ही थे और सारी उपचार एकताएं निभाते हुनोंने अपनी चार घंटे आप कहां बरबाद करते हैं जाईर है या तो यहार दोस्तों के साथ हिलिफाफे बाजी करते हैं या कोई एव शोग करते हैं कुछ लोग ऐसे भी है जो अशलील है एसमेस बेड़ते हैं टीवी देखते रहते ताज केलते हैं फिल्में देखते हैं नोन वे चुट के लिए सुनते हैं और सुनाते हैं मेरे दोस्त जब अकसमात आपके घर पर रिष्टेदारियादी में आपकी योशकता पड़ती है तो आप समय निकालते हैं या नहीं अप आप किसी उस सब अथवा एमर्जंसी के लिए समय का तालमेल बिठाकर समय निकाल सकते हैं तो इस काम के लिए क्यों नहीं निकाल सकते हैं दूसरे इस काम में अपना कितना समय दे और इसमें कितना समय देना है यदि इमान दर ही दो घंटे भी आप इस काम को देते हैं तो आप बिना किसी बाता की, बिना किसी तनाव की इस कारे को कर सकते हैं, आप अपने काम करने के ठंग में थोड़ा बदलाव लाएं, जिन कामों में समय अधिक बरबाद होता है, उस और प्राप्ती भी कुछ नहीं होती हूँ, तो वे बहुत कम करें उस काम को नवस्तिक अगर अधिकान समय आप कोई आप नहीं करते हैं, तब भी यदि आप आपके पास समय नहीं है, तो यह एक चिंतागविश है, आपके अपने टाइम का सही मनेजमेंट करें, ऐसा लगता है कि आप 10 मिनट का काम एक घंटे में करने वाले तरीके पर कारे कर रहे हैं, जबकि आज वही लोग काम्याब हैं, जो एक घंटे का काम दस मिनट में करने वाले नितिया बनाए वे उसे लेकर पहले बस अटे गया, वहाँ थे रिंग रोड होते हुए, गांधी समाध्य और मेटकर स्टेडियम के राफ्ते देहोकर दरिया अंगट को उचा, वे वेक्ति जिसने पहली बार दरिया गन देखा था, कई महने तो चांदी चोक से दरिया गन जाने के लिए इ लंबे रूट से, उसके आने जाने में 100 मिनिट रोज बरबाद हो रहे हैं, पचास मिनिट आने में, पिजास मिनिट जाने में, चुकि उसने सही रास्ता जानने की शेश्टा ही नहीं की, इसलिए लगईर के फकीर की तरहें उसी रूट पर चल रहा है, जी ते एक बार किसी किसी ऐसे रूट पर नहीं चल रहें अवश्य ही आप किसी ऐसे रूट पर चल रहें तब ही आपके पाद समय नहीं है बंदू अपने समय का सद्व प्योग कीजिए या देखने का प्रयाद कीजिए कि आपका कीमती वक्त कहां बरबाद हो रहा है जिस काम में उपलबदी भी क कुछ भी हांसिल नहीं हुआ उसे छोड़ को सिर्फ दो वर्ष इस नैट पर मार्केटिंग का बिजनेस करके देखी है मेरा दावा है कि दो वर्षों के बाद आपका काया कल्प हुआ दिखा ही देगा यदि आप खुद का निरेक्शन करें तो पाएंगे कि आप वही वेक् यह जो हमेशा समस्याँ से दूर बागता है यदि समस्याँ से दूर नहीं भागे होते है ुद कर उसका मुकाबला कीया होता तो आज आप बहत सफल वर्ष पार दें कि हमारा समाज मजाक तो नहीं बनाएगा आगे इस कोश्चन का अंसर देखते हैं सूरी सिना जी कैसे देते हैं आपकी यह सोच बहुत ही बचकाना है क्या आप कोई ऐस समाजी कारे करने जा रहे हैं दोखे भाजी करने जा रहे हैं या जुगा खेलने के लिए कि फेर पर इसे आप छोड़ा काम समझ रहे हैं जनाब अमेरिकरी राष्टपती जोर्ज बुश के भूद्पुरू विशेश सहायक डगलक स्वीड इस व्यवसाय से जुड़े हैं विन्हें केवल एक सफल लेखक और वक्ता हैं बलकि एक कुशल नेटवर्क निरमाता भी है जरा सोच हैं कि कोई भी काम चोटा बड़ा नहीं हो तो नहीं कोई काम गुरा है शर्त यहीं है कि वह गार कानूनी है नेतिक समाज वरोदी नहीं हो यहां एक अन्य बात जो आप कहने पाए उसे मैं सपष्ट कर दूँ आपके मस्तिष्ट में सवाल यह है कि लोग क्या कहेंगे आपक यह क्या नहीं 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 तकनिकों से पैसा कमाने का च्पष्ट हैं ए AND के सोचकर कि हमने बहुत कमा लिया और अब हमें दहन नहीं चाहिए आप कहेंगे कि ऐसा भी कही होता है आपती विदोलत किसे पूरी लगती है ठीक यही बात है धन और शक्ति इनकी कोई सिमा नहीं हती है धनता कोई भी क्यों नहीं हो यदि सही तरीके से अपनी महनत और लगन से आप धन आरजन कर रहे हैं तो इसमें कोई ऐस समाजिकता नहीं है इसलिए ऐसे गर्ष की शंकाय Mmm मस्तिश्क में नेपाली एं यहां व्यक्ति लॉक्तर इंजीनिर मेकैनिय कि आवखिल नहीं सकता है वैसे ही हर व्यक्ति नेट वर्कर भी नहीं बन सकता यह जिन है सिर्फ उन लोगों के लिए जिनकी सोच बड़ी है जो धहर्यवान है जिनके सपने बड़े हैं और दूर दरिश्टी रखते हैं लिए दोस्तों अगले कोशन पर चलते हैं अगले कोशन क्या है आईए पर रिटेलिंग करना मुझे पसंद नहीं है और नहीं मैं लोगों के घर घर जाकर समान बेश सकता हूं ऐसे में मुझे क्या करना चाहिए सूरे सिना जी कहते हैं पहले तो मैं आपसे यह कहना चाहूंगा कि अभी तक आपने केवल नेट वर मार्केटिंग अब बिजनेस का नाम ही सुना है वास्ता में आप उसका कायख कय भी नहीं चानते हैं आपसे किसने कह दिया कि नैट वर मार्केटिंग विजनेस में आपको घर घर जाकर समान बेशना पड़ेगा आपने कुछ यूवपक यूजतियों को घर घर समान बेशते देखा होगा शायर किसी से आप ब History ने टर्ड करती है यह तरीकतर पमाइट कर पर नई पर नेकर नार को अक्रत नहीं यह इनी और नए जेमाने का इसमें प्ष्वरिया नहीं होता है और नई आको घर जाकर समान्य बेजना इस विश्य को ठीक से समझें के लिए आप डायमंड पॉकेट बुक्स द्वारा प्रकाशित मेरी पुस्त के ही क्या है यह नेट्व मार्केटिंग जानिए और नेट्व मार्केटिंग में सबस्ता पाने के चूग मंतर हवश्य पढ़िए इन पुस्तकों में इस बिजनेस के विश्य में विश्तार से समझाया गया है फिर भी आपकी जानकर के लिए यहां संक्षेव में मैं आपको बता दूं कि एक नेट यानि जाल रूपी मजबूस टीम बना कर एक ग्रूप बना कर यानि कि एक दूसरे से जुड़कर काम करने के तरीके को नेट वरकिंग कहते है इसे आप दीब से दीब जलाने वाला काम समझ सकते हैं परते परजलित दीब जो समाज में रोश्री भी खेर रहा है किसी बुझे होई दीब को जलाकर उसे भी अपने जैसा यानि रोश्री देने वाला समर्थ रखने वाला बना देता है यह है इस बिजनेस की पावर दीब कि एक team बनानी होती है इस परकर यह business एक team work कहलाता है जितनी बड़ी वैट talented आपकी team होगी उतना ही ज्यादा लाप आपको और आपकी टीम को मिलेगा यह मिल बाट कर खाने कमाने वाला बिजनेस है किसी लाला की दुकान नहीं है कि जो कुछ भी कमाया है एक आदमी ने अपनी तीजोरी में भर लिया और अपने से जुड़े असली मेनत करने वाल लोग को महीने में सूजबुष से लाखो क्रोड़ो रुपे कमा सकते हैं इसमें कमाए गई कोई इसकी कमाएगे कोई सीमा नहीं है जितनी सूजबुष के साथ आप मेनत करेंगे उतना ही ज्यादा आप कमाएंगे नेट और मार्केटिंग बिजन्स में वह वेक्ति कभी कामयाब नहीं हो सकता जो सिर्फ स्वैम के लिए जीता हो अगर आपको इसमें कामयाब होना है तो दूसरों के लिए जीना सीखें यहीं है इस वह विसाई की शक्ति और सफंता का राज तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोशन क्या है आईए मेरा एक दोस्त मुझे नेट और मार्केटिंग बिजन्स करने के लिए पार बर प्रेयरित कर रहा है जबकि मेरे पास एक अच्छी खासी नोकरी है और मेरा जीवन ठीक ठाक बीत रहा है ऐसे में क्या मुझे इस बिजन्स को अपनाना चाहिए यदि हाँ तो क्यूं चलिए इसके बारे में जान लेते हैं जी सर सूरे सिना जी क्या कहना है आपका आप भागेशाली हैं जो आपको ऐसा दोस्त मिला है जो आपके विश्य पे लेकर चिंतित है और चाहता है कि आपका आने वाला कल सुनहरा हो मेरे दोस्त जमाना बदल चुका है जमाने के साथ साथ आपको भी बदल जाना चाहिए पुरानी अर्त व्यवस्ता के सिधान्त और अब बेमानी हो चुके हैं नोकरियों में इस रक्ष्य अब खतम हो चुकी है लोग पहले की दुलना में आज ज्यादा और कठीन परिश्रम कर रहे हैं फिर भी अपनी मेनेत के हिसावते पैसा नहीं कमा पा रहे हैं जबकि खर्चे बढ़ते जा रहे हैं लोगों के लिए लिविंग स्टेंडर्ड मैंटेंड करना मुश्किल हो गए वैसे मैं आपकी नोगरी छोड़ने के इसला नहीं दुबा और मुझे विश्वास है कि आपके दोस्तेने भी आपको नोगरी छोड़ने के दिया वी दियोगी नोगरी छोड़कर इस बिजनेस में नहीं आएं बल्कि इसे part-time जोग के रूम में अपना है इसके लिए आप अपने सोचने की धंग को थोड़ा साथ बदलें आपके सोचने का धंग बदलेगा तब ही आपका जीवन स्थर भी बदलेगा और net of marketing business आपको सोचने की धंग को भी सुधारता है आपको महार दर्शन करता है आपको जीवन सफलता की रहा पर चलना दिखाता है सपने वश्य बूरे होते यदि आपके पास सही रास्ता और सही सोचो net of marketing business अपना कर लोगों ने अपने हर सपने को पूरा किया है दोस्तों आपको कैसे इन सवालों के जवाब कैसे लग रहे हैं लाइक शेर कमेंड चुरू करते रहिए क्योंकि बहुत ही मैनेज करनी पड़ से तब जा गई एक बुक को रिकोर्ड करते हैं आप सुन भी रहे हैं बड़े घ्यांते मैं उम्मीद करता हूं आपको कोश्चन ग्यांते बड़े अच्छे लग रहे होंगे दोस्तों चलिए अगले कोश्चन पर चलते हैं और अगले कोश्चन में क्या बताया गया है सूरे सिना से जानते हैं सर आप कह रहे हैं कि सोच को बदलना होगा क्या यह संबव है बजपन से हम जिस सोच के साथ जी रहे हैं जिसका असर हमारे जीवन और वातावरन पर गहरे पड़ चुके हैं उसे आसानी से बदला जा सकता है तो दोस्तों सोरे सिना जी क्या कहते हैं जी सर बताइए आप ठीक कहते हैं यह इतना आसान नहीं है कि आप पलक जबगते ही अपनी सोच को बदल दे यह सचपोच एक कठीन काम है इसके लिए आपको आपको आप शकता है एक सच्चे मार्क दरशन की जो आपको सफल जीवन जीने के तरीक के बताए जो आपके अंदर छीपे आपके गुणों को बाहर ले ले जा सके आपको आपके भिस्तर के आतम इश्वात को जगा सके और आपको सफल बनाए नेटम मार्केटिंग बिजनेज में यह काम मुश्किल नहीं है बहुत ऐसे बहुत से ऐसे लीडर्स और ट्रेनर आपको मिल जाएंगे जो आपकी सोच के उबदल कर आपके व्यक्तिताओं का विकास करने में आपकी मदद करेंगे आप अमीर तब तक नहीं बनते हैं जब तक आप अपने लिए या किसी और के लिए काम करते हैं बहुत बढ़ी है बात करेंगे दोस्तों अगले कोशन पर चलते हैं अगला कोशन क्या है सर मैं भी ऐसे बहुत से नेटवर मार्केटिंग करने वालों से मिल चुका हूँ जो दूसरों को मीटिंग सेमिनार्स और एजुकेशनल प्रोग्राम्स में टिकेट खरीद कर आने को कहते हैं सासी ओडियो कैसेट सुनने और किताब पढ़ने पर जोर देते हैं जबकि उससे तो उनका पैसा और समय दोनों की खराब होते हैं सर इस कोशन पर आपका क्या कहना है जी सुर्य स्किना सर बताइए इस बिजन्स में जो भी व्यक्ति काम्याब हुआ है वे अवश्य ही किसी ने किसी ओडियो कैसेट को सुनने या किसी किसी मीटिंग, सेमिनार, फंक्शन और एजुकेशन प्रोग्राम को अटेंड करने के बाद ही हुआ है दूसरी मैतोबर्ण बाद या है कि कई बाहर जब कोई व्यक्ति बहुत से प्रैसनों के बाद भी सवन नहीं होता तो उस वक्त वे निराश हो जाता है तब यही ओडियो कैसे किताबियों और एजुकेशन प्रोग्राम्स उसे पुने प्रेरित करते हैं और उसे आगे बढ़ने की रहा दिखाते हैं इसमें उसे पुने अथम इश्वास उत्पन होता है, और हम देखते हैं कि उसे सवलता प्राप्त होती है इसलिए cassette खरीद कर सुनने और function आधी attend करने में आपका समय और पैसा बरबाद हो रहा है ऐसा आप कभी भी नए सोचेंगे बलकि यह सोचेंगी इससे आपको जो कुछ भी मिलता है उसकी कीमत से कई गुना जाता है पहली बात दिया है कि आपके व्यक्तितव में निखा रहता है आपका आत्रश्यवास में उरिद्धी होती है आपकी सोच साकरातमक हो जाती है इससे आपकी सफलता की उमिद्धे कई गुना बढ़ जाती है कि समय को भी वरत नहीं जाने देखाली समय में अपने दर साजे समंधी पुस्त के पढ़े है और जो कैसे अचे सुने वीडियो सीडी देखे हैं अपने आपको कभी भी खाली नहीं बैटने के यूचुब वीडियो भी देख सकते हैं और विक्ट्री के आउनको सब्साइब करने वर इस पर पुष्ट के अपलोड कि गए उसको बार बार सुने ताकि आपके जो माइंड की जो माइंड को और भी विकास कर सके उसका दोस्तों क्यों कि आज की टाइम पर आपको बदलना बहुत जुरूरी है समय बहुत बदल चुका है और काम करने की तरीके भी बदल चुके हैं दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं ज्यादा बाते ना करते हुए बीच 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 में मैं बोलता रहूंगा कि आखिर दोस्तों ना चलिए अगले कोशन में बढ़ते हैं दोस्तों सर मैंने नेट और मार्केटिंग की मीटिंग्स फंक्शन में अक्सर लोगों जाचते हुए खुशी में तालिया बजाते देखा हैं वह लोग ऐसा परदर्शन क्यों करते हैं जबकि देखने वाले उन्ह परदर्शन करके ही कर सकता है ऐसा करने वालों नेट और मार्केटिंग बिजनेस का अपना कर अपनी चिंताओं से मुक्ति पाली है वे आर्थिक रूप से सबल होने जा रहे हैं उजवल भविश्या उन्हें अपने सामने दिखाई दे रहा है ऐसे में खुशियां नहीं मना जाएगा उन लोगों का ऐसा परदर्शन करना कोई दिखावा नहीं होता वैव्यास्त विक्ता होती है उनकी मुस्कान नेचरल है जबरनाब किसी को नचाना नहीं सकते मन में परिशानियां पाले वे कोई विक्ति नाष्टा गाना तो दूर वैसा भावी रूप से मुस्कर भी नहीं सकता अब जहां तक दूसरे लोगों को दोवारा उने पागल समझने की बात तो कोई कुछ भी समझे इससे उनकी सियद्वर क्या आथर पड़ता है खुशी चिपाये ने चिपती आपने सेम अपने जीवन में यह बात महसूस की होगी उस खुशी को जाहिर करने का सबका एक अलग धंग है चुक्कि नेट्वर मागटी से जुड़े लोग आजादी का प्राफ्ट कर एक ऐसा आनंद पाते हैं इसलिए उनकी खुशी का जाहिर करने का तरिक्का भी समूविक होता है अब आप जब इस लाइन में आगे बढ़ेंगे तो एक दिन आप भी करने के चाथा कैसे सुनने पर ज्यादा जूर दिया जाता है ढ़िए अपके तरिके साथ अलग अलग भी विचारों और आदतों वाले लोग चूडते हैं सबको एक साथ मिलकर एक तरिके से एक दिश्या में और एक यी काम करना होता है जो कि आसान नहीं है ऐसे में मीटिंग, सेमिनार, फंक्षन, एजुकेशनल प्रोग्राम, ओडियो कैसिट और प्रेरग पुस्त के याँ सब को एक साथ मिलकर कारे करना सिखाती है यहाँ पर तेगी व्यक्ति की मान सिखता अलग है लेकिन फिर भी लोग एक साथ कारे करते हैं यदि आप अपने आपको इस सिस्टम में ले आए तो अब आप दूसरों को भी इस सिस्टम में लाँ पाएं इसलिए इन ट्रेनिंग प्रोग्राम्स ओडियो बुक्स जा ओडियो कैसिरिया सिस्टम और एक्टिव लाइं आउस सब्सक्राइब करना दिखाए जाता है दोस्तों चली आगे बढ़ते हैं अगरा कोशन क्या है आई ये पढ़ते हैं सर मगर लेडर्शिप के गुण तो प्रते ही विक्ति में नहीं होते हैं सर अब आपका इस कोशन पर क्या कहना है मैं इसे सच नहीं मानता मेरे हिसाब से लेडर्शिप क्वालिटी परते विक्ति में होती है जो उसके अंदर छिपी होती है दिखाई नहीं देती जब आप ट्रेनिंग प्रोग्रम अटेंड करते हैं ओडियो कैसेट सुनते हैं तब खुद बेखुद यह गुन उभरकर सामने आने लगता है इसमें कम से कम 2-4 साल तक का समय लगता है इसलिए जो भी विक्ति इस बिजनेस के सिस्टम को फोलो करता हुआ मीटिंग फंक्शन्स और सैमिनार अटेंड करेगा ओडियो कैसेट सुनेगा तो इससे सबंदित पुस्त के पड़ेगा उसे इस बिजनेस में काम याभी भी अवश्य मिलेगी जिसतने बीच को जमीन में बोई बिना हमें फल प्राप्त नहीं होता ठीक उसी बरकार बिना परिश्यरम की हम सफल तक को भी प्राप्त नहीं कर सकते आईए अगला कोशन पर चलते हैं दोस्तों अगला कोशन क्या है सर आपने अभी अभी कहा है कि यह एक लिडर्शिप डेवलेमेंट का बिजनेस है मगर मैं बहुत से ऐसे लोग को भी जानता हूँ जो काफी पड़े लिके और समझदार है उनमें से कुछ तो डॉक्टर, इंजीनियर, टीचर और बिजनेसमेन भी है मगर इस बिजनेस में भी वे पूरी तरह से सफल नहीं हो पाए इसका क्या कारण है? जी सर सूरे सिना सर आपका जो जवाब है आप बताईए इसका क्या कहना है? जी इसका कारणी यहां तक मैं समझता हूँ यही राह होगा कि वे लोग इस विशे में एक्सपर्ट नहीं है वे होंगे अपने विशे के एक्सपर्ट वे होंगे डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर, टीचर या बिजनेसमेन मगर ये business उनके business से सरवता भीन है अलक है यदि मैं किसी surgeon से कहूं कि जूता सिल दो तो क्या वे जूता सिल पाएगा नहीं न इसी परकार यदि मैं किसी Lee K 함께 एक फटे सिल पर टाके लगा दे तो वे टाके नहीं लगा पाएगा ऐसा इसलिए कि मोची जूते सिलने में expert है तो sergeant tank के लगाने में ठीक इसी परगार network marketing में expert होने के लिए इसके system को समझना होगा वरना इसमें सफलता मिलनी मुश्किल है इस बात को समझाने के लिए मैं आपसे एक परशन पूछता हूँ अगर मेरे पाओं की हड़ी तूर जाए और मैं इसे जुड़वाने के लिए किसी टीवी मेकैनी के पास पहुचाऊं तो आप मुझे क्या कहेंगे जी हाँ आप मुझे पागल ही कहेंगे ठीक इसी परकर अगर आपको इस बिजनस के बारे में कोई जानकरी या सलहा लेनी है तो इस बिजनस में सफल हुए लोगों से ही लें आपको ऐसे वी दुवानों से सरवता दूर रहना चाहिए जिनों ने कभी इस बिजनस को जोईन तो किया था मगर समझा कभी नहीं था नहीं कभी इस सिष्टम को फोलो करते हुए समझने की कोशिश ही की थी जिसकी वज़े से वे इस बिजनस में सफल नहीं हुए यह भी हो सकते कि वे किसी गलत स्कीम में फस गई हो जिस कारण उन्हें ऐसे वलता का मुद देखना पड़ा और हमेशा मेशा के लिए उनकी धारणा बन गईगी यह बिजनेस खीक नहीं है यदि आपकी टीम वांशीत प्रगर्ती नहीं कर पा रही है तो आपका वेफसाय आगे नहीं बढ़ रहा आप हताशने होकर उसके मुखे कारण को तलाशिए उसका समधान रखिए और आगे बढ़ते रहे विश्वास रखिए एक नएक दिन आपको सवलता आवश्य मिलेगी दोस्तों अगला कोशन पर चलते हैं अगला कोशन क्या है और मैं आपको बता दो कि चैनल को सब्स्राइब कर लें ऐसी अच्छे पुस्तकों को पढ़ने के लिए चलिए अगला कोशन कर देखते हैं मैंने सुना है कि एक साल बाद बहुत से लोग यह बिजनेस छोड़ देते हैं क्या यह सच है या दि हाँ तो इसका क्या कारण है जी सूरे सिनासर बताईए आप पखेड़ है ने इस कोशन पर हाँ इसमें कुछ सच्छाई और श्या है शुरुवाती वर्षों में लगबग करे honest कमका कमः करुण यह बिलुकितिया लोग की दिमागी प्रोग्राम को अक्सर बिगाड़ देती है वेकिती विपो नहीं पता कि ने अलगत रहेगा बिजनेस है जिसका दारह वि निन कमें आप पने Ah पास मेक डोनाल्ड, पीजा हट, कट्टू की फ्राइड चिकन जैसे संस्थान देखे तो ही इस फ्रैंचाइजी की शक्ति को जान पाई इससे पहले तो यह जहमीला सा दिखता था इसी परकार net of marketing है, लोग शुरू शुरू में इसे बहुत हलके तोर पर लेते हैं, परियोग सा करते हैं, वे सोचते कि इसमें किसी किसम के बाहरी नुकसान का कोई अंदेशा नहीं है, इसलिए आज मानने में क्या हरते हैं, आमदनी शुरू शुरू में इस बिजनेस को कुछ इस ढंक से सविकार करता है, मानो किसी अंजान फल को थोड़ा सा चक्कर देख रहा हो, चोड़ा सा टूकटा डर्टे डर्ते अपनी जीप पर रखता है कि कहीं जहरीला नहीं हो, उसे गूगल कर तूकने के लिए हर पलतियार भी रहता है, इस काम को करने से पहले आर्मी उस समझ में आते हैं वे इस प्रकार हैं, आईए देखते हैं क्या कारण है जो लोग इस बिजनेस को छोड़ कर चले जाते हैं, सबसे पहला कारण, बिजनेस में विश्वास का भाव, आप तो विश्वास की कमी, नमबर दो, अपनी काबलीता बर संदे इस बिजनेस को पूरी इस तरह नहीं सीख कर अपने हिसाब से काम करना, इस बिजनेस से सबंदिन मीटिंग फॉंक्शन सेमयर एजुकेशनल प्रोग्राम से अटेंड ना करना, अपने आतम विश्वगास, अपने आतम विश्वगास के लिए प्रेयरेक पुस्त को गुनाय पड़ना, नहीं प्रे करना चाहिए जो आपके और आपके विश्वगास के पक्षमी सघरात्मक सोचते हों, दोस्तों अगले कोशन पर चलते हैं, अगला कोशन क्या है, आईए, गोर से सुनेगा, सर आप प्रेयरेक पुस्त के पड़ने और ओडियो कैसेट सुनने पर ज्यादा ज्योरकियों देत इन परेयरेक पुस्त को आप नेटों मार्केटिंग के ओजार समझ सकते हैं, इन ओजारों के मातम से आप सफलता एं सुविधा पुर्वक नेटों मार्केटिंग बिजनेस कर सकते हैं, जिस परकार आज आप इस पुस्त को पढ़ रहे हैं, इस से यसी दोता है कि आप इस प सबलता की रहा पर ला सकते हैं और नेटों मार्क्टिंग बिजनेस में ही क्यों किसी भी शेतर में सबलता पाने के लिए उस्तके और कैसेट एक मेहतो पूर्ण बूहमी का ने बाते हैं आप अधिक से अधिक अपनी टीम की अपनी बिजनेस मीटिंग सेमिनार इजुकेशनल प्रोग्राम से शामिल करें इससे नए लेटर में आपकी पिचान समान बड़ेगा प्लान देखकर ही लोग डिश्टीगोटर बनते हैं मगर एजुकेशनल प्रोग्राम में भाग लेकर लेटर बनते हैं चलिए दोस्तों अगले कोईशन पर चलते हैं अगला कोईशन क्या है गोर से सुनिएगा सर मेरे पास टेप रिकोडर या कैसेट प्लेयर नहीं है मेरे पास सीडी प्लेयर है मैं क्या करूँ जी सर सर आप बताईए लोग मेडिकल की पढ़ाई या इंजीनिरिंग की पढ़ाई करने के लिए लागखों रुबए खर्च करते हैं क्या आप इस बिजनेस को समझने एवन जानने के लिए एक टेप रिकोडर नहीं करी सकते याद रखे दुनिया में जितने भी टोप ले बड़ा लाब देगा बचाने की नहीं सोचें बचाने वाले बचाते ही रह जाते हैं कमाते कुछ नहीं दोस्तों अगर आपके पास कैसेट या टेप रिकोड नहीं है तो आप यूटूब का इस्तमाल कर सकते हैं क्योंकि यूटूब पर बहुत सी वितापने हैं जिसको बंदित की किताबें बढ़ें ओडियो तथा अपनी कंपनी प्रोड़क्ट बिजनेस प्लान अधिकी जादा जादा जानकारी लें और अपने आपकी वैया अपने टीम को हमेशा शिक्षित करते रहें आगे बढ़ते रहने के लिए बहुत जरूरी है दोस्तों चली हम भी को बहुत को सबस्टिया आगे बढ़ते हैं और अगले कोशन देखते हैं अगले कोशन में क्या बताया गया है सर मैं इस بिजनेस की सकती को समझ चुका हूँ और दूसरों से इस इस बिजनेस की तार्विप भी करता हूँ, मगर कोई जुआइन ही नहीं करता हूँ, मैं क्या करूँ सर? जी सुरे सर, इस पर आपका क्या कहना है? दुनिया का कोई भी वेवसाय एक दिन में नहीं जमता, उसे जमाने के लिए धहरे पूरुग अपने प्रयास जारी रखने होते हैं छोटी मोटी दुकान ही जमाने के लिए व्यक्ति को लगबग, साल भर तक धहरे पूरुग लोगों को या विश्वास दिलाना होता है कि उसकी दुकान पर उच्छ कुवालिटी का समान मिलता है इस विश्वास को कायम करने के लिए वै अपने गरहाकों के लिए कोई एक फर्मूला मनाता है कि किस प्रकार उसे अपने गरहाकों को डील करना है और हम देखते हैं कि निरंतर प्रयास, सची लगन, धहरे और अपने मृदुल वैभार आदी के बलबर वै सबल होता है ठीक उसी प्रकार इस बिजनेस दे सबल होने के लिए बिजनेस का भी एक फर्मूला बता है वे फर्मूला है दस, साथ, चार, एग यानि यदि आप दस लोगों से इस बिजनेस के बारे बात करेंगे तो केवल साथ वक्ति ही आपको सुनेंगे बाकि तीन लोगे लिए आपकी बाते बोरीत उत्थपन करने जैसी होंगी और आपको सुनने वाले साथ लोगों में से भी चार लोग आपको गंभीरता पुरूख सुनेंगे और इस बिजनेस के बारे में विचार करेंगे और उन चार में से केवल एक ही वेक्ति आपको पूरी कंभीता से लेगा और आपके बिजनेस के प्रती रूची प्रकट करेगा तो आपका बिजनेस को जुआइन करेगा विश्वास करेगा इस बिजनेस में जितने भी लोग सफल हुए उन सभी ने इसी फॉरमूले के बल पर सभलता पराप्त की है और जो लोग शंकाओं के बिज जूलते रहते हैं इस बिजनेस को जुआइन नहीं करते वे आपको सफल होने का इंद्रा करते हैं अपने आप भी सफल हो जाएंगी ऐसा वो सोचते हैं वे देखना चाहते हैं कि आप सेम इस बिजनेस के प्रती कितने गंबीर हैं कि जब आप इस बिजनेस में सफल हो जाते हैं तो वही लोग आपके साथ जूटने की चेश्टा करते हैं तब उन्हें यह अफसूद रहते हैं कि उन्होंने इतना समय क्यों बरबात किया पहले ही आपकी बातों गंबीरता परोग लेकर इस छांदर बिजनेस को जोएन क्यों नहीं किया इसलिए मेरी बेबाग सलाह यही है कि आप धहरे पुरू इस बिजनेस में लगे रहें आपको सफलता अविश्य मिलेगी और आगे सुर्य सिनाय सर ने क्या बता है इस वैवसाएं में आकर व्यक्ति ने सिर्फ आर्थिक आजादी प्राप्त करते है बलकि वैन नाम मांत मान अच्छी शिक्षा आत्म विश्वास जीवन की सईत तरीके से जीने का जानता है दोस्तों अगले कोश्ण नबर चलते हैं हम भी जानते सुर्य इशिना सर से हम भी अपनी लायव को कैसे बैसर बनाएं चली कोशाव पर चलते हैं अगला कोशन में क् प्लिए टो מर्टिंग क्यो can call me उस्केंडल सुने और पड़े हैं इस अंदर में आप क्या कहेंगे को इसका जवाब है मैंने मेरे भी सथे इसके बारे में सुने मगर इससे क्या होता है क्या कीवल इसी वैवसाय के साथ से तरगा हूँ हैं के कई बार तरक्की करने वाली कमपनी की की तरक्की से कोड कर धुरा तो उसी तरह कोड़कर दूसरी कंपनियां भी उसे बदनाम करने के लिए उदेशे से अफवाय उडाती है मगर बाद में जब सच्चा ही सामने आती है तो सब ठीक हो जाता है तो दोस्तो सूले से नाथर क्या बताते हैं आगे जब हम अपनी टीम को शिक्षित कर इस वेवसाई से जुड़े सभी टूस जैसे किताबे हैं कैसेट हैं सीडी है तो बलब करा देते हैं तो नेट ओ मैंके बीजेस करना बहुत ही असान हो जाता है दोस्तों चली आगे चलते हैं आगे लिए क्या बतायागा में इस business में काम्याभी पाने के लिए क्या कुछ लोगों को अपने साथ जोणना आवस्छख है तो दोस्तों इसमें सुरे सिना जिए सुनते हैं इसमें तकलीफ वाली क्या बात है? क्या आप कीसी अच्छे कारह में दूसरों को अपने साथ जोड़ना बुरा समझते हैं? अरे भाई जो बिजनेस एक प्रमानी सफल बिजनेस फ erzähl फॉर्मूला है, उसमें दूसरों को अपने साथ जोड़ने में बुराई ही क्या है? इसमें आपको कोई तकलीफ तो होनी ही नहीं चाहिए एक ऐसा बिजनेस जो साबित हो चुक है कि प्रमानित है सफल बिजनेस फॉर्मॉला है उसे दूसरों को भी ओफर करने का अजिकार आपको पहले ही दिन से प्राप्त हो जाता है इसमें शर्म वाली बात ही क्या है इसमें के तो आपको गरब होना चाहिए यह एक सफल्व डेनी जा रहे हैं कि ऑना बहुत बड़ी अ का तकी करते हैं फिर इस भयवचाय की नेतियां और नियम को मन लगा लगा और चलिए दोस्तों आगे का कोशन देखते हैं आगे क्या बतायागा सुरे सीना सुर्ण के इंटरूज हुए तो अगला कोशन यह है कि सर मैं भी इस बिजनेस में आना चाहता हूं क्या मुझे अपनी नोकरी छोड़कर फुल टाइम के लिए इस बिजनेस में आ जाना चाहिए सर आप क्या कहेंगे इस क्योशन के बारे में तो आईए इसका जवाब जानते हैं आप वैश्य ही इस बिजनेस को आइन करें मगर यह जुरूरी नहीं कि इसके लिए पहले आप अपनी वर्तमानोकरी छोड़ें जैसा कि पहले बताया जा चुक है किसी भी वैपार में एक द जाएगा जो आपके मान सिक्त नावगा कराण बन सकते हैं ऐसे में आप चिंता मुक्त होकर यह बिजनेस नहीं कर पाएंगे और ऐसा फल हो जाएंगे इसलिए मैं आपको ततकाल नोकरी छोड़कर इस बिजनेस को जोइन करने की रहाए नहीं दूँगा आप इस बिजनेस क आपको पूरी सफलता से कर रहे हैं आपको फूर टाइम इंकम से दुगना बढ़ जाए तब आप भले ही नोकरी छोड़कर अपना पूरा समय इस बिजनेस को दे सकते हैं किन्तु उससे पहले ऐसी गलती नय करें इस वैबसाय को करने से हमें वक्त और पैसे की वह आजादी नहीं मिल सकती है जो हमें किसी भी अन्य बिजनेस या प्रफेशन से नहीं मिलती है कि अलिए दोस्ता अगले कोशन में बढ़ते हैं आगे आगे पढ़ते हैं क्या दिया है अगले कोशन में सर मुझे नेट उन मार्टी में छे महीने हो गए मगर अभी तक मुझे कोई खास वलता नहीं मिले ऐसे में क्या करूं सर कुछ समय नहीं आ रहा है अगले कोशन में यह इस कोशन में हमारे सर सूरे सना क्या जवाब देते हैं जानते हैं ज्यादतर लोगों को यही गलत फेमी होते कि चार-चे महीने में इवे सफर बिजनसमें बन जाएंगे मगर ऐसा नहीं होता इतना समय तो किसी भी बिजनस को समझने के लिए चाहिए इस बिजनस में विशेश तोर पर आपको समय लगाना पड़ेगा क्योंकि यह बिजनस दूसरे सभी बिजनस से जुदा है इसम आप ऐसे बहुत से लोगों से मिलते हैं जो आपका सहाथ देते हैं और आपके साथ सफलता गिराबर चलने को तैयार होते हैं जिसमें कुछ लोग आपकी बातों को धहरे परो सुनते हैं और उन पर अमल भी करते हैं कुछ लोग ऐसे भी मिलते हैं जो आपको मारदर्शन करत आपका मकसद यह होना चाहिए कि आप बेहतर से बेहतर तरीक्टे से अपने काम को सीखते हुए आगे बढ़ें इसलिए ज़रूरी है कि आप अधिक से अधिक फंक्शन एजूकेशन प्रोग्राम अटेंड करें और ज्यादा ज्यादा ओडियो तैसर यूटूब वीडियो देखते रहें यहां रखे मेरे विचार से दुनिया में नेट आप मार्केशन प्रोग्राम से सबसे अच्छी अच कोशन में में अगला कोश़न में क्या दिए गया है颜ून, क्या अच्छा होता है इसके पर आपका क्या कहना है THE नहीं ऐसा नहीं होता मैंने अपने अनुआए से यही पाया है कि बहुत सी कंपनियों ने इतने और जूगेशन दावा किया था उतने अच्छते अच्चत प्रोग्रम थे नहीं नहीं उनका एजुकेशन शिष्टम अच्छा का ज्यादतर कंपणियों से मैंने या पाया कि वे आपको आपके मित्रों जानकारों समझ्यों इस बिजने से जोनने की ट्रेनिंग देते हैं और सिखाती हैं कि आप कैसे कंपणी के उतपादों को बेच कर एक अच्छी सेल्समैन बन सकते हैं इसलिए किसी भी कंपणी को ज्योइन करने से पहले यह भी देखे कि उनका एजुकेशन शिष्टम कितना अच्छा है आपके संपूर्ण व्यक्तितों का विकास हो सके क्योंकि कुछ नेटों मार्केटिंग कंपनी इतनी अच्छी क्या है जी सवाल है मुझे कैसे पता चलेगा सर मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं जो नेटों मांकेटिंग कंपनी जॉइन कर रहा हूं उसके प्रोग्राम अच्छे है और मुझे सबलता की रहा पर ले जाएंगे तर इसका जवाब क्या देना चाहेंगे आप जवाब इसके क्या है वे लोग आपको किता समय और समर्थन देंगे उनके मीटिंग किस प्रकार होती है उनके एजुकेशन प्रोग्राम के शिक्षक कोन है वे किस तरह की शिक्षा देते हैं इस बात की में बड़ी गहराई से चान बिन करेंगी कहीं हुए लोग आपको मेंबर बनाने या समान बेचने की सगीम में तो शामिल नहीं कर रहें कहीं भी लोग आपको इस प्रकार के आश्वासन तो नहीं दे रहें कि उनके साथ जुड़कर प्रोड़क्ट बेचते ही आप रात और रात करोड़ पती बन जाएंगे अगर ऐसा है तो इसका सीधा मतलब है कि कमपनी पर चलने के तरीके नहीं सिखा रही बलकि लोगों को अपने साथ जोड़ना और अपना समान बेचना सिखा रही है आपके मादम से ऐसी कमपनिया केवल अपना प्रोड़क्ट बेचना चाहती है आपके किसी भी प्रकार की तरक्की से उसका कोई मतलब नहीं है इसलिए कि स्वाएं क darutें किन बातों पर अधिक ध्यान देते हैं वी फिसिर्फ अपने ऊपने प्रोड़क्ट को बेचने वी पर अधिक जोड़ तो नहीं डे रहे आपको एक अच्छा और सबल व्यक्ति बनाने के आपको बागे बढ़ने वे यह कि आपको मत देने के इक चुक है बिजनस में ऐसा क्या पढ़ाया जाता है जिससे मनुष्य के वक्तितव का विकास होता है। दोस्तो इसका जवाब है नेट्व मार्कटिंग कम्पनिया मनुष्य के वक्तितव के लिए जो विशे पढ़ाती है। उसमें बसब से पहले विक्ति के दिरिश्टि को नगित्सा कर आतमकिति शाद देने का पार्ट होता है। तो यह भी सिखाते कि कैसे आप सफलता कि रहा पर चलें और आगे बढ़ें। नेतरतों की कला सिखाते है कि कैसे आप दोसरों का नेतरतों करें। बाचित कीता धंग सिखयाती है, दूसरों दिल जीतने कि कला सिख़या आपके मन से डर और शंका मिटाती है आप में अत् ayudar विश्वास जखाती है धन और समय का प्रयूग कबर कैसे करें यह भी सिखाती है आप अपने लक्षे का निधारन कैसे करें, उसकी प्राप्ति कैसे करें, यह सिखाती है, अच्छी नैटर मागडिंग कम्पनियां अपने डिश्ट्रूटर्स को प्रुसाइद करती है, यह मांसिक स्थर पर कुछ अच्छा और नया सिखें और प्रयास करें जिसमें कुछ गल करते हैं, अगला कोशन में देखते हैं, क्या दिया गया है, और सूरे सिना जी एक बात कह रहे हैं, क्या कहने देखते हैं, आने वाले समय में दुनिया का हर आदमी नैटर मागडिंग बिजने सी करेगा, जो नहीं करेगा वो पिष्टाएगा, चलिए दोस्त अगला कोशन सवाल, नैटर मागडिंग में ट्रेनर की क्या भूमिकाया मेहतव हैं, सर इसके बारे में बताईए, जोवाब, नैटर मागडिंग क्यों ट्रेनर का मेहतव तो हर शेतर में है, आप किसी भी ट्रेड में चले जाएगे, वहाँ कोई न कोई ट्रेनर वश्य होगा, प्राचीन सर्व समर्थ पूरण प्रमात्मा थे, उनके लिए कुछ भी असंभव नहीं था, किन्त परित्यु पर आवतार लेकर उन्होंने भी गुरु धारन किया, कुल गुरु गशिष्ट ने उन्हें नेकिवल शिक्षा दिक्षा दी, बलकि उनके आत्मिक विकास का बीड़ा भी उठाया, अस्तर शस्तर आदी की शिक्षा दी, महाभारत काल में परख्याद गोरों पांडों के गुरु द्रोन थे, करण को स्वें परश्व राम जी ने युद्ध कोश्र की शिक्षा दी, बगवान कृष्ण ने संधी पनी को गुरु गुरु में सविकार किया, आज आज अधुनिक युग में चुनकी आश्रोमों की वश्ता समापत हो चुकी है, इसलिए विद्यालने में टीचर गुरु की भूमगानी बहा रहे हैं, क्रिकेट टीम में अलग-अलग कोश की वश्ता है, इसी परकार आज बिजनेस गुरु वैयों को वैसाई के नए नए न सिखाता है, आपको अपने लक्षे से अवगत कराता है, आपके सोती विवात में शुपास को जगाता है, आपको समय प्रबंदन सिखाता है, आपकी व्यक्तितों को निखार कर, आपको लोग वेवार, बिजनेस में कामयब होने के तरिकों से अवगत कराता है, उसके बाद आपके लीडर बनकर खुबसूरती दे अपने टीम को संभालते हैं कोशी करें कि आप भी अपने इर्द गिर्द किसी अच्छे ट्रेनर के संपर्क में आएं नेटर्क बिजनस में जुड़े विक्ति को अच्छा ट्रेनर मिल जाने का मतलब आधी सवलता सवते पराप्त कर लेना गुरू, उस्ताद, ट्रेनर, वट्यू, ट्यूटर आधी के महतोगा आज के परवेश में आप सेहम समय सकते हैं कि इसे जुठलाया नहीं जा सकता विदेशों में तो आप आपकी रायनिस्तिक शिक्षक तक देखने को मिलेंगे, रायनिस्तिक शिक्षक ये लोग कभी समय में रायनिस्ति में नहीं आई किन्तों उनके प्यार वर्ष, प्रामरेश से बहुत से रायनिस्तियों ने अपने देश में रिकोर्ट तोड़ सफलत जोस्तों अगले question में आये देखतें क्या बताया गया है सुनते हैं ध्यान से मैं एक network marketing company के साथ जुड़ा हूँ सर मैं एक network marketing company के साथ जुड़ा हूँ मगर फे company नय तो किसी educational system पर ध्यान देती है और नही company से जुड़े सदस्यों के विक्तितों विकास पर इसलिए मुझे अपनी team का ध्यान रखना पड़ता है इस कारे में मुझे किसी का सहोग भी नहीं मिल रहा है आज की तारिक मेरी आज मैं पहले ही बता चुका हूँ कि net of marketing company को join करने से पहले उसे ठीक तरह से जाच लेगी कहीं वे आपको मोहरा तो नहीं बना रही है क्या वे company वास्ता में ही net of marketing के formula पर चल रही है या केवल अपने फायदे के लिए members या salesman बना रही है दूसरे अब आप इस company से जुड़े ही ह प्रियार भी हो गई है आप अपनी company से अजुड़े सिस्टम की मांग करें और अपनी टीम का पूरा हवाला देखकर उने बताएंगी आपकी टीम को सही मारुगर्शन के लिए अच्छे ट्रेनर और मारुगर्शन की जूरत है जिनके लिए आपकी टीकेट विगारा भी ले रहेगी एक लीडर होने के नाते आपका एक फर्च बनता है कि आपकी टीम की बिलाई के लिए उसे अच्छी से अच्छी शिक्षा दिलवाते रहे हैं दोस्तों आईए अगले कोर्शन पर भी देखते हैं नजर डालते हैं क्या बताया है आईए ध्यान दे सुनते हैं सर्व के लिए नयडर मार्केटिंग में हमें बहुत सी कठनाय वसा सामना करना पड़ता है उन कठनायों की चलते हैं इस बिजनेस को करना पर आपकर क्या कहना है आईए और तरजानते हैं जी सर्व बताये देखीए आप यहने समझे आप यहने समझे कि इस नैटर मार्क्टिंग बिजनेस में ही कठनाईया हैं, कठनाईया हर बिजनेस हर वेबसाई में आती हैं, आप इस बिजनेस को कर रहे हैं, इसलिए आपको इस बिजनेस की कठनाईया पता हैं, दूसरे बिजनेस चुकी आप नहीं कर रहे हैं, इसलिए उसकी कठनाईया भी आपको नहीं मालो, के मदलब डर कर सोच नहीं कई काड़ना ले इसलिए आप वहां से भागने में अपनी भलाई समझते हैं कुटना आपके पीछे भागते हैं इसके दो कारण होते हैं नमबर एक वे आपको संदिक्त समझता है नमबर दो वे आपको दोड़ा कर अनन्दित होता है किन्तु यदि आपको उत्ते हैं भोगते ही अपना स्थान पर खड़े हो जाते हैं तो निड़ता पुर्वक उसकी आखों में अपनी आखे डाल कर कहते हैं हट तब आप देखते हैं कि वे चुप होकर दूसरी हो चला जात है यही हाल कटनाईयों का हैं यदि कोई कटनाईय उत्पन हो गई है और आप उससे डर कर भागेंगे तो आपको और अधिक दोड़ाएगी किन्तु यदि आप उसका मुकाबला करने के लिए तैयार है खड़े हैं वाह उस मशीबत आपका रास्ता छोड़ें दरसल कटनाई और कमजोर मनोबल वालों को तोड़ना चाहती है उन्हें भैवित करके लक्षे को बढ़काना चाहती है यही इनका प्रमुक का रहा है देखा गयागी 90% मामलों में ही काम्याब होती है दस प्रतिशत साथ सी लोग इसे इन से लोग लेने के लिए तैयार रहते है घबराकर स अगले कोशन में चलते हैं आई ध्यान से गोर से सुनिएगा अगला प्रतिशत से लोग है इसलिए आप इन कठनाई को मुकाबला करें इसलिए सामना करें अपनी गिंति 90% डरपोक अतम बलहीन हथियार डाल देने वाले लोगों में नह होने लिए 10% लोगों में अपनी गि दोस्तों अगले कोशन में चलते हैं आई ध्यान से गोर से सुनिएगा अगला कोशन क्या आप कह रहे हैं सर इस बिजनेस में काम तो हम करते ही है मगर इसकी आमदने उन्हें भी जाती है जो हमारे अपलाइन है जबकि हम उन्हें जानते भी नहीं है उन्हें उन्होंने कभी हमें सपोर्ट किया है क्या ये इस बिजनेस का नेगटिव पोईंट नहीं है वा, very good question आईए जानते इसका जवाब सुरे सिना सर से जी सर बताइए इस पर आपका क्या कहना है जी नहीं बलकि यही इस बिजनेस की खुबसूरती और खासीत है शुरू में परते एक विक्ति वे ऐसा लगता है अवश्य है कि मेनत तो हम कर रहे हैं और इंकव उपर जा रही है से जाता है मगur जैसे जैसे समय भीता जाता है उससे का सिश्टम समझ में आने लगता है वैसे लिगते हैं इसलि लिए इस नेटोर मीटिंग करते आप साल दो साल महनेत करके कुछ लिटर तेयार करते हैं इसह प्रकार आप से जुड़े विक्ति है और फिर उनसे जुले विक्ति काम करते रहते हैं, आपका एक बड़ा ग्रूप तेहार हो जाते हैं, इससे आपका बिजनिस वोल्यम बढ़ जाते हैं, और आपकी आए भी, यही सिलसला आगे बढ़ता रहता है, और जिंदगी बर इंकम आती रहते हैं, तो अगले कोशन पर च चाहिए, चलिए इसका आंसर भी जान लेते हैं, यदि प्रतन करने के बाद भी किसी को सफलता नहीं मिल रही है, तो इससे यही सितोता है कि कहीं न कई कोई कमी है, या तो आप ठीक से कॉंसेप्ट को समझ नहीं पाए, या इस बिजनिस के स्विश्टों को पूरी तरह आप अपने फॉलो नहीं किया, इस प्रकार के ऐसा फलता गबराएं बिल्कुल भी नहीं, बलकि जिसने आपको स्पॉंसर किया है, जो आपका सीनियर है, आप उससे संपर्क करें, और अपनी परशानी उससे बताएं कि दिक्कत कहां आ रही है, ततपरशाद उसकी सलाह से कारे कर करेंगे, उनकी राये पर अमल करेंगे, तो कुछ ही दिने में आप सैम उस वजह को पकड़ लेंगे, जो आपको मारग में बाहता बन रही थी, यह कुछ ने कुछ ऐसा ही है, जैसे किसी बच्चे के फेल हो जाने पर नीमित पढ़ाई के अतरीत हम उसकी टूशन भी लगा है, चलिए दोस्ता अगले कोशन बढ़ते हैं, बहुत ही अच्छा अंसर दिया, अगला कोशन क्या है, सर मैं भी इस बिजनेस में सफल होना चाहता हूं, मगर मेरे परिवार के लोग मेरा साथ नहीं देते, नहीं मुझे सहयोग करते हैं, इन पर सित्यों में मैं इस बिजने इसमें ठीके रहनी की बात सबसे एहम है, इसके लिए आपको सबसे ज़्यादा आवशक्ता होती है, अपने परिवार के समर्थन की है, होता ही है कि कुछ लोग सेहम तो इस बिजनेस को समझ लेते हैं, कि तो अपने परिवार को इसके विशे में पूरी जानकारी नहीं देत आते हैं, और नहीं उन्हें कोई audio cassette सुनने के लिए देते हैं, नहीं पढ़ने के लिए पुस्ट के देते हैं, इसी परगार या इसी कारण परिवार के सभी सदस है, यह समझते कि नहीं नहीं जाने उनका सरक्षा किस जमिले में फद गया है, इससे उनके मन में ऐसा रक्षा सुनने के लिए दें, उन्हें अच्छी अच्छी और प्रेर कुस्त के बढ़ने के लिए दें, साथ ही उन्हें नाटक बिजने से सफलता आपके बाद मिलने वाली खुशहाली से अवगत कराएं, तब आप देखेंगे कि आपको आपको आपकी परिवार का पूरुन सहोग म सफलता भी प्राप्त होगी, चलिए दोस्तों अगले कोशन में बढ़ते हैं, बहुत अच्छी अच्छी अंसर हमें कोशन के मिल रहे हैं, चलिए अगले कोशन क्या है आई जान लेते हैं, गोर से सुनिएगा, सर मैं ये बिजनेस दिल से करना चाहता हूं और कर भी रहा हू पर मेरे पास ट्रेनिंग्स, मीटिंग्स, सेमिनार्स टैन करने के लिए समय नहीं है, अब आप मुझे कुछ ऐसी तरकीबे बताएंगे, जिससे मैं जल्दी से जल्दी इस बिजनेस में सफलता प्राप्त कर सो हूँ, इसका जवाब है, आपके पत्र से बड़ी ही अजीब बाते हैं, आपके पदर से बड़ी ही अजीब बाते सामगे आ रही है, एक तरफ तो आप कहते हैं कि आप यह बिजनेस दिल से करना चाहते हैं, दूसरी तरफ आप यह कहते हैं कि आपके बात ट्रेनिंग, मीटिंग, सेमिनार के लिए समय नहीं है, यह बत तो बिलकुँ भी पे बात पी लें, लेकिन वास्तिक प्यास तो तब ही बुझेगी जब आप पानी पीएंगे, इसी बरकार इस बिजनेस में सवर होने के लिए आपको समय तो देना ही होगा, मैं पहले भी अपने बहुत से लिखों और पुस्तिकों के माद्यम दिया है, बात सपष्ट कर आपकी टीम को लिजनेस कैसे सिखाएंगे, जब आपकी टीम इस बिजनेस को अच्छी से तरह सीख कर आगे नहीं बडेगे तो आप कैसे सब अपर रोप से इस प्रकार बिना समजें वी नहीं के इस बिजनेस की कि गहराई करना चाहते तो आपको इसTime नियम को आपको ताइम मनेजमेंट ठीक करें कमी समय की नहीं है कमी है मैनेजमेंट की राय है कि आप अपनी अपना टाइम मैनेजमेंट ठीक करें और इस बिजनिस को अच्छी तरह सीखने के लिए समय निकालिए अपने एक्टिव सक्केशुल हैं इसके जोब करने हैं याद रख़े किसी बिजनिस कि बत लेकर कर रहा तो हुआ हैं इसके नियब में का किसी बीजनेस में काम्यम नहीं हो बाएंगे आफ यद कार चलाते हैं담 तो सुख आप और उसके नियमों का पालन करने के बाद ही उठा पाते हैं कार के सफर का अनद लेने के लिए आपको कार के इंजन में चापी लगाना पड़ती है स्टेरिंग पर गीर बतलना पड़ता है फिर एक्सिलेटर दबा कर कार को गती देनी होते हैं ट्रैफिक के सभी नियमों का पालन करते हुए आपको सही तरीके से कार चलानी होती है तब ही आप अपने समय और स्थान पर पहुचते हैं ऐसा नहीं हो सकता कि आप कार की समय ने होने का बहाना बनाकर इससे मूह न हुडी है इस बिजनेस में आप समय देंगे तब ही आपके से चलीए दोस्तों अगले कोशन में चलते हैं अगले कोशन में क्या बताया गया है वसके लिए मैं ट्रेनिंग प्रोगरम मीटिंग बगार भी अट्रेंड करता हूं रेस्पोंस नहीं देते, ऐसे में मैं क्या करूँ, समझ नहीं पा रहा हूँ, गिर्पया मेरा हमार्ग दर्शन करें जोवाब आपका पत्तर पढ़ गर सबसे पहले मैं जिस नतीजे बर पहुचा हूँ वह यह है कि किसी कारण वच लोग आप पर विश्वास नहीं करते, इसलिए भी आपको कोई रेस्पोंस नहीं देते इसलिए आप कुछ बातों बर ध्यान दे, जैसा कि मैंने नीचे बताया है कई ऐसा तो नहीं कि बीते समय में आप से जाने हन जाने कोई ऐसा गलत काम हो गया हो जिसके करण लोग आप पर आसानी से विश्वास नहीं करते हो कई ऐसा तो नहीं है कि आप सामने वाल लोगों अपनी बात पूरे आसे विश्वास से नहीं बता पाते हो कई ऐसा तो नहीं कि आपके विक्तितम में कोई कमी हो आपकी personality उन पर वैसा प्रवाव ने डाल पाती हो जैसा कि डालना चाहिए कई ऐसा तो नहीं कि आपको अपनी company में product की अधूरी जानकरी हो सकते कि आपकी company product को आपने swam इस्तमालने किया हो इसलिए आप company के product को पूरे आत्म विश्वास के साथ उनके सामने present नहीं कर पाती हो विश्वास नहीं करने के विए एक बड़ी वजय हो सकती है इस अंदर में मैं आपको कुछ राय दे रहा हूं उसको ध्यान से और गोर से सुनिएगा नमबर एद आपको इस समय या ऐसी condition में self improvement की जुरूरत है आप किसी मानव परशिक्षक से परशिक्षक से परशिक्षक ले ताकि आपका आत्मी विश्वास हो सगे नमबर दो परतेग net worth marketing company new distributor और या intervention program वे अन्य कोई training program प्रयोजित करती है या कराती जिसमें company अपने नए distributors के विकास के लिए senior या सफल distributor द्वारा बिजनेस में सफलता के नेने गुर सिखाने का प्रयास करती है आपको चाहिएगी आप हर कीमत पर company द्वारा आयो जित इस जमदर यहरे नंगे सबी training programs को और शयर डेन्ट करें नुमबर दीन इसके अतरीत इस जनरल नॉलेज प्रोग्राम, confidence building program, leadership development program, team building program, communication skills, time management, personality development, प्रोग्रम आदे भी किसी अच्छे मानोपरिशिक्षक से प्रेर के पास जागर सीखें, आटेन्ट करने का प्यास करें मेरी विक्तिकत राय है कि आप मानो प्रेश्च को वेप्रेश्च को प्रेयर को द्वारायो जित ये सभी प्रोग्राम अटेंड करके अपने अंदर एक भैसनी सुधार ला सकते हैं और बड़ी से बड़ी सफलता आसानी से प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों चलिए अगले कोशन में चलते हैं सर नेटम मार्केटिंग बिजन से इस सबंदित कुछ समस्या हैं उनका निवारन कैसे हो चलिए इसका निवारन में देख लेते हैं जी सर बताए इसका क्या निवारन है आपकी कोई भी समस्या हो उसे अपने अपलाइन के समक्ष रखें और उसका समाधान पाए अपने अपलाइन की बातों को दिहान से सुने और उसका जासा संभव अमल भी करें वैसे नेटम मार्केटिंग बिजने से सबंदित बुक्स होगी ओडियो कैसिट को या या कोई यू दोस्तों अगरा कोशन क्या है आए देखते हैं बहुत ही बड़ी अभूख है पढ़ने भी मजा आ रहा है उम्मीद करता हूं आप कोई मजा आ रहा होगा चलिए दोस्तों अब कोशन देखते हैं सर मैं जब इन किसी नेटम मागेटिंग बिजनेस के बारे में बात करने आंसर दीजिए जैसे कि पहले में पता चुकाऊंगी नेटम मार्केटिंग बिजनेस एक लीडर्शिप डेवलमेंट बिजनेस भी है इस बिजनेस की यह भी एक खासित है कि एक साधारन विक्ति को भी निखार कर यह उसमें लीडर्शिप के गुन भर देता है जिसके कारण इस बिजनेस का जिधान्त है कि यदि आप इस बिजनेस में कामयब होना चाहते हैं तो आपके लीडर की भूम का निबानी होगी आप किसी भी सबल वेक्ति को देखें उसमें आपको लीडर्शिप के गुन अवश्चे नजर आएंगे वे कभी यह नहीं सोचते कि लोग उन उन्हें अपना लीडर्श मांते हैं यदि आप भी इस बिजनेस में सफल होना चाहते हैं तो आपको भी लीडर्श बनना होगा अतीद को गुलाकर निरंतर आगे बढ़ने का संकल्प लेना होगा तब जागे सफलता मिलेगी तो दोस्तों चलिए आगे का कोशन देख लेते वर तब लोग तुझे ही पकड़ेगी ऐसी स्थिति में हमें क्या करना चाहिए जी सुर्य सीना सर बताइए इनका अंसर देगे बहुती बढ़िया कोशन किया है जी सर हमारे देश में ऐसी सेगड़ों कंपनियां आई और आकर चलिए जिन्हों ने लोगों से सिर्फ पैसे लिए और उन्हें जोड़ती चलिए किन्तु अब उनका परताफाश होने का समया आगया है तो विकायब भी हो गई वे कंपनियां नहीं नहीं उनके अपने कोई अपने कोई फैक्टरी थी प्रड़क्शन हाउस था वे कंपनी वे मेंबर बनाने स्कीम चला रहे थी आज भी ऐसी बहुत सी कंपनीयां रूप से अपनी स्कीम में चला रही है ऐसी कंपनियां शिकर बन्द हो जाएंगी या गायब हो जाएंगी आप उन्हें धूंद से रह क्या है किहीं आप company का प्रजुरों के मुत्राइए यह अच्छी है कंपनी का प्रवेश फ्लक अधिक तो नहीं है दिसना पैसा आप से ले रही है क्या उतने समान का भी आपको दे रही है क्या उस company का management थीग क्या कंपनी की सेंटर जहां से आपको समान मिलेगा आपको घर के नई दीग है क्या कंपनी की सभी प्रोडक्ट उन्सके सेंटर पर उपलब है क्या वे कंपनी इस बिजनेस के साथ सब परसनलीष अवल्में एजुकेशन प्रोग्राम भी आयोचीश करती है यहीं कुछ ऐसा न हो पारते हैं इसके पिछी यहीं तो कारण है हमें कोई भी आकर हमें उल्लू बना जाता है सबसे पहले हमें जानकारी लेना चाहिए अगर जिस इसान ने हमें कोई कंपनी कमारें बताया है उसको गूगल पर यूटूब पर इंस्टाग्राम पर फेस्बूप पर हर चीज पर तब जाके हमें विश्वात करना जाए होता क्या उल्टा कोई भी आया हमें समझाया अगली बार तो ना पने अच्छे से चान बिन करके उसके बाद किसी कंपनी को जोइन करें और साथान रहें सतर करें अगला कोशन पढ़ते हैं अगले कोशन में क्या है नसर कुछ लोग ह के या बिनेस तो बहुत अच्छा है वगर हम इस बिजनेस के बारे में किसी से कुछ कह करतें सकते हैं और न pandemic किसी को इस बिजनेस के लिए तैयार कर सकते है ऐसे में हम क्या अगल रहे है ब tablet watchon बहुत बडिया। शहबाश चलिए इसका अंसर भी जानने से आँए जहें में सोची कि लोग आज तक क्या करते आए हैं, यदि उन्हें कोई फिलम अच्छी लगी तो दूसरे के सामने उनकी तारिफ की, किसी डॉक्टर के लाज से उनकी आशा से अधिक लाभ प्राप्त हुआ, तो दूसरे के सामने उसकी तारिफ कर दी, किसी रेस्टरॉन का ख आज तक आपने जो कुछ भी सीखा है, कहीं ने कहीं से, किसी ने किसी सीखा ही है, ठीक इसी पर यदि आप थोड़ा ध्यान लगागर इस बिजनेस को भी सीख लेते हैं, तो आप भी इस बिजनेस की तारिफ दूसरों के सामने करेंगे और उससे लाब भी होगा, इस बिजन उस्तो अगरा क quirky कोशन के है, यह जान लेते हैं अगला कोशन भी, सर हमें कुछ लोग ऐसे बिलते हैं, जो कहते हैं कि यह बिजनेस तो बिलकुल ही बेकार है, हम ऐसे भी बहुत से लोगों को जानते हैं जिन्हों ने इस बिजनेस को जोइन तो किया था, मगर उन्ने मिला व बहुत से लोगों नहीं इस बिजनेस को चोइन किया। और SFL होकर छोड़ा भी। विकन्तु उसे खिद्ध नहीं होता कि यह बिजनेस बेकार है। आप कई दुकान खोज बाएं और उसे चला नहीं पाते ही। कुछ लोगो यह भरम होते हैं बहुत ज्यादा काबिल है किसी भी बिजनेस की बारी कि नजर देखकर की समझ जाते हैं ऐसे लोग हमेशा हर वेवसाई में ऐसे ही लोग होते हैं जो अपने दोशों की और ध्यान देकर उस धंदे में दोश निकालने लग जाते हैं जिसमें सब्सक्राइब होते हैं दर असल इस बिजनेस सब्सक्राइब होने वाले अधिकांश भी लोग होते हैं जो बिजनेस के सिस्टम को भी ठीक से फॉलो नहीं करते हैं बिजनस के क्या सिस्टम ठीक से समझते नहीं उतली और अदकच्री जानकरी लेकर वे सेम को सब कुछ समझ गया कहकर अमनी फिल्ड में उतर जाते हैं नतीजा भी होता है ऐसा वलता आप सेम सोचे कि जब आपको किसी सिस्टम के पूरी जानकरी नहीं है तो आप किसी दूसरे क उस सिस्टम के विशे में कैसे समझा सकते हैं ऐसे लोग जब सामने वाले के आप रंख्शाओं का समधान नहीं कर पाते हैं तो विजनस को अपना उपहास उड़वाते हैं जानने से क्लोधित होकर इस बिजनस को चोड़ कर चले जाते हैं यदि यह मान भी लिए जाएग य पिछले पचास वर्षों से दुनिया पर की लागों लोग इस बिजनस को कैसे अपनाए हुए हैं इस बिजनस की बारे को समझने वाले सफल नायग वेबरली अल्डर की इस बात को आप गलत सीज़ नहीं कर सकते ही अमरीका में 5 लाग से अधिक करोड़ पती हैं उन्हें से 20 परतिशत पिछले वर्षों में नैटों मांगती द्वार करोड़ पती बने हैं नेगटिव परचान करने वाले लोगों की और ध्यान मन दीजी उन लोगों की संगत कीजिए जिनकी विचार पोजिटिव हैं जो तस्वीर का उजवल पक्षिक देखते हैं जो ऐस सबल हो गय इसलिए सहें पहले ही सिष्णों की तरह समझें और फिर अपना है ऐसा वर लोगों की बात ना सुनिए प्रगत प्रगतिशी लोगों संगत करें लेट आपके लिए एक नई कुछाली दुनिया का प्रवेश लेकर आई है या मानकर और दृट विश्वात रखकर इस बिजन लोग उस पर ऊपरी तोर पर तो सहमत दिखाये देते हैं लेकिन वादा करके भी मीटिंग्स अफंक्शन अटैंड नहीं करते ऐसे लोगों को किस प्रगाटिल की रहे हैं जवाब दोस्तों आप सहम सोची यदि आप कोई बिजनेस शुरू करते हैं तो क्या आप ऐसे लोग के विशे में आपको अधिक सोचनी के उचकता नहीं है ऐसे लोग ऐस सपष्ट वादीव हैं ऐस थिर्व इचारधारागी होते हैं जो केवल आपका समय नश्ट करवाते हैं ऐसे लोगों के परिशान नहीं होना है आपने बिजनेस के फर्मूले को 10, 7, 4, 1 को ध्यान में पर भावित नहीं कर पाते हैं यदि आप अनि चुक नो लोगों के पिछे पढ़ रहे हैं और अपना कीमती समय बरवाद कर रहे हैं तो आपने उनमें से किसी एक को बिजनेस में जोईन भी करा दिया यकीन मानिए कि वह बहुत जल्दी इस बिजनेस को छोड़कर भाग प्रश्य कराने यदि तब भी में लोग राजी नया हो तो उन्हें भूल जाएं ऐसे लोगों में आसुष्यासी बहुत कमी होती है जिसके चलते हुए लोग कोई भी नया कम हाथ में लेते हुए धवराते हुए साथ नहीं कर पाते हैं जली दोस्तों कोशन गया है आईए प बहत नहीं करें क्योंकि यदि आप उनसे बहत करेंगे तो आपकी बात को समझेंगे नहीं बलकि आप लोगों की बीच कटूता उत्पन हो जाएगे जो दोनों ही पक्षों के लिए नुक्सान दायक थाबित होगी नेट्व मार्केटिंग का काम जोड़ नहीं कि मत भेद अ जोड़ना उत्पन हो गई कुछ लोग नेट्व मार्केटिंग के नाम पर एसमाजिक तत्व द्वारा ठगे भी गई हैं कुछ ऐसे लोग भी हैं आपको मिल सकते हैं जो किसी नेट्व चैनल से जुड़े हैं उनकी स्कीम के अनुसार में मेनस की बाद में उस चैनल के करता दरता धन उगाई करके उगाया हो गई जिनोंने उनके लिए दिन राप तक एक किया था वे लोग ठगे से रह गए इसलिए कोई व्यक्ति कहते हैं इस बिजनेस के विशे में सब कुछ जानता है तो उससे हरी जीज भी बैहना करें समझ लेगी में व्यक्ति किसी एसमाजिक दूसरी और भी यह नसीयती भी दे सकता है ऐसे में आप केवल उसकी बाते सुनें और यह कहकर उससे विजा लें कि आप उसकी नसीयतों करेंगे लेकिन साथ ही साथ मैंवन में पर्तिग्या कर लेगी आपको अपने बिजन से काम भूपर उस चप्रामतिया दूर करनी है ऐसे लोगों से बाते करके भी आपको एक बल्व प्राप्त होगा हम मुनासिब है समझे तो उसकी अपनी सीनर से एक मीटिंग करा दें उसे अपनी बिजने सेंटर पर ले जाए और अपनी प्रोड़क्ट उसे दिखाए उसे कुछ नहीं कहीं बल्कि उसे देख बाल कर समझ समझने का उसर दें हो जकता भीश्य में उसमें सेहम आपसे जुणने का फ्रुभ्यान प्यादा हो जाए इसलिए पहसबाजी करके मन मुटाव किस्तिसी उत्पन नहीं होने दें कि दोस्तों अगले कोशन में बढ़ते हैं बहुत ही अच्छी कोशन है और आप सरी बढ़िया जवरत दे रुखिया और पढ़ने में मजा रहा है अगला कोशन क्या बताया गया है सर हमें कुछ लोग ऐसे भी मिलते हैं जिने हम लाग समझाएं मगर वे कुछ समझने को त्य प्रवत्र लाना चाहते हैं एसे लोग कैसे ट्रीट करें वही अभी अभी बताया गया था वही कोशन दूबारा था थोड़ा सा रिफ्रेंट है वही बादे ऐसे लोग पर अपना समय जादा नक्ष्टने करें क्योंकि जो लोग साम समय के सांद ने बदलने की कासम खाई ब नतरव मैंने एक नेटोप मार्गिटिंग कंपनी कर रही है कंपनी करने से पहले मिरे पाप लाइए प्रडॉक्स दूसरों को यद क्या करें यह या हुश्टि मैं क्या के क्मिटमेंट करके मिया घ्रा कर करें तो आप अपना प्र आपने applyan या लेडर के साथ मिलकर company के management से बात करें कि पूचे की ऐसा क्यों हो रहा है वैसे नेटो मांग्णिग कंपनी का यह पहला करतव है कि company अपने product की quality पर विशेच दियान दे हर बड़ी company में quality control unit होती है जहां उस product की quality को जाचा पर्खा जाता है यदि company आपकी समस्य पर ध्यान ना दे तो इसका सिधा साहत है कि company सिर्फ अपना फायदार सोच रही है और नेटों मांगरी सिस्टम को फोलो नहीं कर रही है इस प्रकार के company से आप बचके रहें चलिए अगला question बोड़ चलते हैं अगला question में क्या बताएगा सर हमें अपने नेटों नेटवर्क बिजनेस को बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए हमारी कंपनी प्रोड़क्त यूनिक दमदार और उर्च क्वाल्टी के इसका जवाब जानते हैं आईए देखते हैं इस प्रशन से साफ जायर है कि आप इस बिजनेस को जोईन कर चुके अ आप अवश्य काम्याब होंगे शिश्टम यह है कि आप अपने सक्सेफुल अप्लाइन को फोलो करें और उनके उनसार कारे करें कोई भी नया एक्सपर्ट अपने अप्लाइन से पूचे भी ना मत करें पहले इस्तमाल करें फिर बताएं यानि यूज एंड शेर दा क्वालिटी के नहीं होंगे तो आप मन चाहिए उनिती नहीं कर पाएंगे अधेफ उस प्रोड़क्ट को पहले स्वैम प्रयोग करें फिर यदि आपको लगता है कि कंपनी के प्रोड़क्ट यूनिक और अच्छी क्वालिटी के दमदार हैं आप दूसरों को भी प्रोड़ प्रोड़क्ट स्वैम इसमाल नहीं किये और आप दूसरों को उसकी वनुट्था के बारें बता रहे हैं आपके चेहरे पर नहीं तो सच्चाई वाली चमप होगी नहीं है आपके आवाज में डम होगा जो एक सच्ची आजमी की आवाज में होता है आपके आवाज में संद कोई उत्तर नहीं सुझें अगर धीट बनकर आपने हां उत्तर दिया तो आपका उत्तर हड़ बढ़ा हुआ चेहरा बता जाए आप साफ साफ चूट बोल रहे हैं अधिन सब जमेले से बजने के लिए आप पहले से हम कंपनी बढ़ां से यूच करें इस्तमाल करें फिर मेरी आप दो किसम के लोगो लिष्ट बनांते द्यूसरी नंस प्रिश्ञारों में से अरे उस्प प्रिश्ञां के रहने वलों कंवेश च्छाट कर दो करें इस से लिए बारन चाहते हैं दूस्की लिए अन लोगों गया आप अपना बिजनेस पार्टनर बनानाम करें दू से आप उन लोगों को रखें जो थोड़े शंकालू की समगे और नाम के इस बैठरीन बिजनेस को शक्की दरिश्टी से देखते हूं ऐसे विचार रखते हूं कि हमें किसी जमिले में नहीं पढ़ना है इस तरह कि लोग तो आप केवल अपना यूजर बनाए इस लोगों से के बिजनों इस्तेमाल करने आगर करें यदि यहां आपकी ध्यान करें बता दूं करते हैं अपने स्टोर होते हैं यहां दिस्टिबूटर भी पैसा देकर कंपनी इसा भी प्रड़क्स डिसकांट्स रेट्स पर खरीच सकते हां तो मैं यूजर की बात कर रहा था यूजर से आ आपके साथ इस बिजनस में जुड़ना चाहेंगे अब मैं बात करता हूं लोगों की जिनों ने आपको अपना बिजनस पार्टन बनाना है इस लिश्ट में लोगों के नाम लिखें जो जीवन में तरक्की करने के चुक हैं जो बड़े-बड़े सपने देखते हैं और अप चुननी का सपना उसके सपने को पुरा करने का रास्ता इस खुब्सूर्थ बिजनस के रूम में देलाएंगे मेरा विश्वास से की सूझ बुझ वाले लोग और दूर तरश्ची लोगों आपके साथ वश्य जुड़े हैं दोस्तों नेट्वर मार्करिंग बिजनस एक टी वेवसाय में आज कई लोग ऐसे हैं जो किसी समय धंकी डाल रोटी भी नहीं ख़ा पाते थे व्याज करोड़ा में खेल रहें कैसे आए से समझते हैं फुटकर विक्री हैं प्रड़क्टर की प्रसुति यानि रिटेलिंग हैं स्पॉंसरिंग इसमें दो शब्द हैं पहला ड़िटेल जिसका मतलब है फुटकर में माल बेच ना दूसरा सपॉंसर जिसका मतलब है अपने में चाहिं में अपने साहवनाँ चूह को भी बनाना दोस्तों आपने कहाwnवथ सुन होगी सयाने लों मिंट्टी को भी ऑभी सोने की भाव वेद हने किसे में सपश्ट के छैर क कर दोकी इसमें वे किसी प्रिजार की दोखादर ही नहीं करतें लेकिन उनकी परसूति इतनी भैसरी है कि विड्टी को इस प्रफॉन्सर करते हैं कि सामने वाला खुशी को जो उसे ख्रीद लेता है जरह सल अपने अपे प्रोडक्ट को दूसरे के सामरे परसुत करना स्पॉंसर करना एक एक कला है और इस बिजनसных में तरक्के की सीड़्िया चड़ने के लिए आपको इस कला में माहिर होना चाहिए लिए इस सारे मामले में आपके प्रडुक्ट की क्वालटी बड़ा महतों रखते हैं, प्रडुक्ट की क्वालटी अच्छी हो, प्रडुक्ट यूनिक काटेगरी का हो, तो आप आपका आतम श्रक बढ़ जाते हैं, अपने प्रडुक्ट को स्पॉंसर करते समय, आप पूरे सब्सक्राइब करना है अच्छा और जागरुक दिश्टिबूटर फोरण इस कराव सीगने जूट जाते हैं वी अपने सीनर से द्वारा बताईगी बातों पर अमल करते हैं बारबर ट्रेनिया ट्रेंड करते हैं और पुरन विश्वास के साथ कार्य करते हैं में किसी परस्तित है निराज नहीं होते आतना तैन सफल हो इस विच आपको अपने युजर्बोस के संपरकों में बराबर रहना एक अपने प्रोड़क के विशह में उनकी राय लेनी हैं चुकि आप अपनी कम्पनी के प्रोड़क इस्तमाल कर चुगे हैं इसलिए वहां भी आपको अपने सथे विशह में पॉजिटीव रेपोर्ड मिलती हैं इसी करह में आपके कुछ यूजर्थ्स तो बार-बार आपके प् बलगी बेहिस आप तरक्की के चुक थे वे भी आपके साथ जूर जाते हैं और इस परकार आपके टीम बढ़नी शुरू हो जाती है सीखना वे सिखाना शुरू करें यानि Learn and Teach जैसे कि पहले भी कई मीटिंग्स में सेमिनात का रिशाना में बता चुका हम इस में सवलता सिर्फ सीखने और सिखाने पर निरुपर करते हैं किसी में टीम लेटर के लिए एक बेहत एहम और जिमेदारी वाला काम है आपकी टीम की सवलता इसी बिंदू से शुरू होती है कि आप अपने साथ जुड़े लोगों इस प्रदारिया बिजर्स सिखाते हैं टीम लेटर को हर रोज सेम किसी सीखना होता है कि वक्ता वक्त पर अपने साथ जुड़े लोगों खुछ सिखाना भी है इस कारे को सदल बना लेगें आप कंपनी दौरा चलाई जा रहें एस प्रियोडर को सीखें और सिखाएं दोस्तों खाइए अगले कोशन में चलते हैं अगले कोशन में क्या है सर मैं एक प्रड़क्ट बेस कंपनी के साथ जुड़ा हूँ मगर नय नय तो मैं अपने प्रड़क्ट खुद सेल कर पा रहा हूं नहीं मेरी टीव के लोगों सेल कर पा रहें जिसके कारण हमारा वेवसाय भी आगे नहीं बढ़ रहा है ऐसे में सर मैं क्या करूं इसके कई कारण हो सकते हैं हो सकता है आपके कंपनी का प्रड़क्ट दमदार हैं लेकिन उसका पूर्ण ग्यान नहीं करने आप पुरी विश्वास के साथ प्रड़क्ट को दूसरों के सामने पर प्रस्तूत नहीं कर पा रहे हैं इसके लिए आपको और आपके टीम को self improvement की जुरूरत है पहला काम आप यह करें कि अपने आपको सुधारे सबसे पहले product की सही जानगारी लिए इसका सबसे सरव और अच्छा तरीका यही है कि आप product को पहले से स्वेम इस्तमाद करें तब ही आप ठीक सी अपने product की खूपयों को जान पाएंगे अपनी टीम को भी ऐसा ही करने के लिए करें मेरे विश्वास है कि इस प्रकार जब आप स्वेम इस्तमाद करने के बाद अपने product को किसी के सामने पर स्थूत करेंगे तो आपने तो आप अपने product की अच्छा ही है उनकी गुणमत्ता और जीवन में उनकी अपने वारिता को भी पूरी सच्चाई के साथ पर सुथ करने में सफल रहेंगे इसके बाद ऐसा कोई काड़नी ही नहीं बचेगा कि लोग आपके साथ नहीं जुड़े और आपका बढ़त नहीं के चली दो सबले कोशन पर बढ़ते हैं सर्व मैं एक प्रडॉक्ट हम चाहे तो अपना प्रडॉक्क बेज़ पा रहे हैं है वार नए तक्री आएँ और अलग लिशे हैं अपनी ट्रिज तेम की आइसे फुसल्ट की लिपकर को दोष्टे देना ठीक नहीं है इसमें दोषटें आप में ओर की टीम है जब आप आपके मानते हैं कि आपकी कंपनी का प्रड़क्ट यूनिक है दमदार है इसका मतलब है कि आप लोग और आपके और टीम उससे ठीक दंग से लोगों के सामें परसूत नहीं कर पा रहे हैं इसका एक यह भी हो सकता है कि आपको वे आपकी प्रड़क्ट की सही पूरी जानकारी करने मैं हूँ यह प्रड़क्ट की गुणर वर्चतर और एहमियत की पूरी जानकारी नहीं होने के सारा आप अपने प्रड़क्ट को पूरे विश्वात के साथ दूसरों के सामने परसूत नहीं कर पा रहे हों हैं यह दिख दमदार नहीं है क्या दूसरह कोई भी कुछ नह लगाने के बार भी आगे नहीं बढ़ पाईगी ऐसे प्रोड़क्ट को आप एक बार तो बेश सकती लेकिन बार बार नहीं दोस्तों उसे प्रोड़क्ट की जूरोती नहीं हो है हो सकते हैं आप अपनी टीम यह चुनाव करने गलती करते हो आपका करा किस वरक का होना जी माले जूपड़ी में रहने वाले से कहई कि हमारा सब होम सेफटी सिष्टम करीज लें जी हम से अपनी सिस्टम आपके घर को स्एप परतान करेंगे तो शैब्यों के विश्य के मवारे ठाईगे तो आपका पहले कितना मैंग क्यों हो अधों हाथ ले लेगा जोगी इसे पकूट अच्छली अगले कोशन बढ़ते हैं बहुती अच्छी कोशन ने आंसर दी है रगला कोशन है सर सो स्वेम एक हेल्थ एंड वेलनेस समंदी नेटो का मार्टिंग कंपनी से जुड़ा हूं यहां है कि बजार में से उस्थे दाउम हूं तो फूवा अए मिल है है जो हम याप कुछ वेयदा अंच करीं करीं चरत कें हाओ ज़ования मुझे बताने चना चना के इस बहूं पर एचलते वे दोनी रहा हैं ऐसे में आप अपने ग्रागों कुछ बाते समझाएं, नम्बर एक जो माल दुकानदर आपको दे रहा है, क्या वे उस प्रड़ुट के असली होने की गरंटी भी आपको दे रहा है, यसी नहीं तो जड़ा सूची क्यों, सब्सक्राइब दिए आपको ने तो माल के सो पर थे होने की गरंटी देघा पर नहीं आपको कंपनी के नाम व्लें नहीं जानता हो लेकिन दुकांदर ऐसे। पर बेच रहा है या फिर नकली प्रोड़क्ट बेच रहा है यही कारण होते हैं ऐसे माल की दुगांदार के पास कोई लिखित पड़त नहीं होती इसलिए उसका पका बिलिक आपको कभी नहीं देखा क्योंकि वैसे माल की खरीज फरोक्त अपने खाता में देखा सकता ऐसा माल नकली चोरी कि वह बाहर से आता है बिना पर चोगे बाहर ही बाहर बाहर दिख जाता है इसकी कोई गरंटी नहीं होती है वह माल असली है या नकली क्या पता उस प्रडुक्त के नाम पर वह क्या बेच रहा है या यह भी हो सकता है कि किसी परतिज अंदीर कंपनी के लिए इससे मोटे लाल में काम कर रहा है यह बात ध्यान देने वाली है कि इस पर कार कम करने वाली नों zijn उस्फ और रहना नहीं होते हैं मैं थीक ठाक पैसे कमा लिये अधिक पैसा नहीं कमा पाए अब तो कोई दूसरी कंची कंपनी जोइन करना चाहता हूं मगर डरता हूं अब शायद मेरी टीम के लोग मेरे साथ जुड़े ऐसे मैं क्या हो ना चुड़े तो जब आप पहले भी दो थी नेटो मार्केटिंग कंपनियों में जोइन हो चुके ह अब आपको यह जानने में तो कोई दिक्कद नहीं आनी चाहिए कि आपको किस कंपनी के साथ दोना चाहिए पिछले अनुगहूं से आप बहुत सीख चुके हैं जिनका फाइदा आप उठा सकते हैं अब आपको ले तो मार्केटिंग शक्ति का पता भी चल गया है आपको को किस प्रकाश होग देते हैं यदि आपके टीम और आपके बीच अच्छा तालंग रहा है तो उससे कोई कारण नहीं आपके साथ ही जुड़े जाएगी अकला कोशन क्या है आईए देखते हैं मेरे डाउन लाइन काम नहीं कर रहा और नहीं ही वे लोग मेरे रिस्पेक्टर करते हैं मुझे दुख होता है कि मैं उन्हें खूबसरुत बिजनेस में लाया और मुझे ही वे लोग मुछी सम्मान नहीं देते हूं और घंपीर तबरू कारण नहीं करते हैं इसका जवाब है यदि ऐसा है तो उसमें आपका ही दोश है बस्तित है आपके डाउन लाइन को इतना खूबसरु बिजनेस दिये जाने के बाउजूद भी आउन होना चाहिए उनको खुश होना चाहिए एक गुरू की बहत्ती आपको पूरा समान देना चाहिए लेकिन ऐसा नहीं हो रहा तो इसका सीधा सार रहत है कि आप ही कही नहीं कहीं चूप गई मसलन आपकी ट्र फिर बैढ़े जाते एपनी फिरती ही डंगली रोना उते सामरे रोनियु लोड़ा इससे सामने वाले कोझ और और आप बिजनेस के परतिकर्फ सन्देशатे हैं भी इसके मान्सीट प्रैशानी काड़ाय बना हुआ है उस Guildkim कि आपको शमान नहीं करता है आपको समान नहीं करता है हमेशा याद रखें आपनी किसी पूरान पर सब्सक्राइब करें ऐसे कमजोर पॉयंट का उसकी सब्सक्राइब करने can呀 चलिए दोस्तों अगले कोईशन पर चलते हैं अगला सुवाल क्या हमारा मैंने बहुत से लोगों को यह बिजनेस जॉइन करवाया मगर कोई काम ही नहीं करता तो ऐसे में क्या करूँ पताएए सर तो इस कोईशन पर जवाब क्या है इस business में किसी को भी जोइन करवा देने भर से कुछ नहीं होता अत्या किसी को भी business plan समझाए बिना जबरदस्ती इस business को जोइन नहीं कराएं याद रखे इस business में वही काम करेगा जिसे यह business समझ में आ जाएगा इसलिए अवश्य के कि पहले आप स्वेम इस business को सीखें और समझे उसके बाद किसी दूसरे को सिखाएं इस कोशिश में नहीं रहे हैं कि अधिक से दिक लोग जवरन आपका business जोइन करें मैं पहले भी सपष्ट कर चुका हूँ यह business केवल लोगों को जोटने का business नहीं है यह एक leadership development का business है इसलिए इसमें काम्याभी पाने के लिए किसी अच्छे trainer से इस business की बारेकियों को सीखें और दूसरों को भी इसके लिए प्रेरित करें साथी company and system को भी follow करें आपको सफलता वश्य मिलेगी इस business के संदर्म में जार्मन लियोरनार्ड का ये कहना है इस business का नाम है भीड यानि संख्या ते दोस्तों चलिए इस सवाल का भी आपको आपसर मिल गया है अच्छे ओडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा नमस्कार